Singh Sahab कुछ सही ट्रिक भी बनाना। किस चीज़ की ट्रिक मांग रहे हो भाई? दो दिन में chemistry पढ़ा और पूरे में से पूरे मार्क्स आ जाएं, क्यों? यही तो चाहते हो तुम, शॉर्टकट में मैगी की तरह पक जाए chemistry. नहीं, आज अपन पढ़ रहे होंगे क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर। क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट वेट करते रहते हैं कि कब उनकी बारी आएगी क्लास इलेवेंथ से, है ना। तो आज अपन पढ़ेंगे aldehydes, ketones and carboxylic acid, जो कि एक दानव जैसा विशाल का चैप्टर है क्लास ट्वेल्थ का। ये बहुत बड़ा चैप्टर है, बट इसमें याद करना भी काफ़ी सारी नेम रिएक्शंस वगैरह इसमें है, मैकेनिज्म भी डिटेल है। यदि मैं इसकी jee एडवांस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो इसमें से काफ़ी सारे क्वेश्चन jee एडवांस में पूछे जाते हैं, बट मेंस और neet की यदि मैं बात करूं तो एक दो क्वेश्चन आप यहाँ से मान के चल सकते हो। और board वाले तो थोड़ा सा सीरियस लें इसको, है ना, पूछ ही जाते हैं क्वेश्चन। तो शुरू करें, थोड़ा सा आ जाने दो सबको, फिर अपना स्टार्ट कर रहे होते हैं। Good evening. हाँ, रिएक्शन की अच्छी ट्रिक, ठीक है ठीक है ठीक है। मैं अपनी तरफ से इसको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, आ जाएगा समझ में, उतना टफ नहीं है जितना ऐसा आप, आपको लगता है। मैं एकदम बेसिक से चल रहे होते हैं अपन, हाँ या ना। चलो शुरू करना। शेयर कर दिया कि नहीं आपने? बच्चे बहुत कम दिखाई दे रहे हैं ट्वेल्थ वाले क्लास में भी, क्या बात है। Let me check. Share करो, शेयर करो फटाफट, फिर शुरू करें। ये क्या कहना सर, board की प्रिपरेशन कैसे करें, आते हैं अपन इस टॉपिक पे भी बताते हैं। यार सुनो, पहली बात, जब हम इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं तो इसमें तीन आपको प्राणी दिखाई दे रहे हैं। एक है आपका एल्डिहाइड, ठीक है, एल्डिहाइड। तो एल्डिहाइड का फंक्शनल ग्रुप पता है क्या होता है आपको, सी एच होता है, इसके बारे में जानेंगे। फिर दूसरा है आपका कीटोन, क्या है कीटोन, ठीक है, Ketones है ना, Aldehydes, क्योंकि एक इंडिविजुअल नहीं है। तो ये क्या होता है आपका सी डबल वन ओ, इस तरीके से होता है ना। फिर देन आपका acid, carboxylic acid, carboxylic acid. यदि इसके फंक्शनल ग्रुप की बात करूं तो वो क्या होता है, सी ओ एच होता है। तो क्या क्या चीजें इसमें आ रही होंगी, ऑफ कोर्स इससे पहले जो चैप्टर देखा था उसमें ओ एच आता था, आर ओ आर आता था, अल्कोहल, फिनॉल और ईथर, ये था, ठीक है। अब यहाँ पर ना कार्बोनिल ग्रुप आ रहा होता है, जिसकी वजह से इसे बहुत सारी रिएक्शंस यहाँ पर इंट्रोड्यूस हो जाती हैं, रिएक्शन मैकेनिज्म अच्छी खासी यहाँ पर इन्वॉल्व हो रही होती है। तो उसको हम सही से पढ़ रहे होंगे तो ये Aldehydes, Ketones, Carboxylic Acid है, इनके मेथड ऑफ प्रिपरेशन क्या होते हैं, केमिकल्स रिएक्शंस क्या होते हैं, भर भर के जो भी आपके एग्जाम एग्जाम्पल्स होंगे उसको हम प्रॉपर देख रहे होंगे, क्योंकि रिएक्शन मैकेनिज्म जहाँ आती है वहाँ स्टूडेंट्स का दिमाग लग रहा होता है, और जहाँ दिमाग लगता है वो चीज़ हमें अक्सर टफ लगने लगती है, ठीक है।
अभी जो स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि board की प्रिपरेशन कैसे करना, टाइम बहुत कम बचा है, मीन्स तो आपका आ ही गया है। board वालों के लिए सिंपल सी बात है, एक तो जो मैं पढ़ा रहा हूँ chemistry के लिए वो कंटेंट सफिशिएंट है, उसको पढ़ लो बढ़िया से, और कोई रेफरेंस बुक ले लो जहाँ पर आप लास्ट ईयर के कुछ क्वेश्चंस वगैरह प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन यदि प्रैक्टिस कर रहे हो तो आपको पता चल जाएगा board में ऐसे क्वेश्चन आते कैसे हैं। यदि मैं आपको कोई बुक वगैरह बताऊँ, जैसे मेरे पास यहाँ पर अवेलेबल है, ओसवाल की बुक है, ठीक है, आप इसमें देख सकते हो thirty six sample question paper करके। तो जब इस बुक को आप खरीदोगे मार्केट से तो इसमें थर्टी सिक्स सैंपल तो मिल ही रहे होंगे, ये तो कहीं पे भी आपको मिल जाते हैं, ठीक है, पीसीएम की। इसमें क्या है कि आप टेस्ट का एनालिसिस कर सकते हो, आपको ओसवाल डॉट आई ओ यहाँ पर जाना है। जब आप जाओगे तो अंदर उसमें बहुत सारे टेस्ट वगैरह आ रहे होंगे, अपनी तरफ से भी आप बना सकते हो, फ्री में वो टेस्ट दे सकते हो। और टेस्ट के बाद आपको क्या है, जो इवेल्युएशन है, जैसे होता क्या है कि आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है, इनका तो आसानी से मिल जाता है, बट सब्जेक्टिव का इवेल्युएशन नहीं होता है, तो हमको ये पता ही नहीं चलेगा कि हम कितने गड्ढे में। तो एक बार सब कुछ कवर अप करने के बाद आप ढंग से मॉक टेस्ट दीजिएगा, board की प्रैक्टिस कीजिएगा। board में पूरे में से पूरे मार्क्स लाना बहुत टफ नहीं होता है। तो जब ओसवाल डॉट आई ओ इस वेबसाइट पर आपको विजिट करना है, बुक ले लेना थर्टी सिक्स sample paper, ठीक है। उसके बाद आपको टेस्ट देना है, तो जो भी आपका एवेल्यूशन हो रहा होगा उससे आप आइडिया अपना लगा सकते हो। सब कुछ फ्री है, कोई पैसे वैसे आपको नहीं देने। तो इसकी लिंक वगैरह मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहां से आप देख लीजिएगा, ठीक है। ठीक है, ये कह रहे हैं कैसी बुक है, मेरे पास जो बुक है मैंने देखी है, मैंने बताई दो तीन बुक्स जो मैंने देखी थी उसमें से आ, मेरे पास जो है वो मैंने आपको बता दी, सजेस्ट कर दी। आप बार बार पूछते रहते हो chemistry की reference book, reference book, reference book, ठीक है। तो अब हम आगे चलते हैं। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि जो सी एच ओ है ये क्या आपका एल्डिहाइड है, तो इसको या तो हम इस तरीके से लिख रहे होते हैं या फिर इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है, C double bond O H, yes और नो। तो ये क्या होगा, एल्डिहाइड होगा। अब एल्डिहाइड के बहुत सारे एग्जांपल हो सकते हैं, आप आर के कुछ लगा तो C S three C double bond O H, तो इसको अपन क्या बोलेंगे, दो कार्बन है, इथेनॉल बोल रहा रहे होंगे, है ना। कीटोन का स्ट्रक्चर क्या होता है कि अभी यहाँ पर एच लगा था, इसकी जगह भी आपका आर ग्रुप शुरू हो जाता है, तो ये क्या आपका कीटोन है, R C double bond O R, ये क्या हो जाएगा आपका कीटोन हो जाएगा। दूसरा सी डबल बॉन्ड ओ, इस तरीके से चेन चलती रहती है, हाँ या ना। तो सबसे स्मॉल कीटोन की यदि मैं बात करूं तो तीन कार्बन का होता है ये, यस और नो। तो ये क्या हो गया आपका कीटोन हो गया। कार्बोक्सिलिक एसिड क्या होता है आपका, C double bond O O H, ठीक है, ये क्या आपका कार्बोक्सिलिक एसिड। फंक्शनल ग्रुप क्या है इसमें, सी ओ ओ एच, समझ आ रहा है, कभी इस तरीके से भी लिखा हुआ होगा ये सी ओ एच। अच्छा, कुछ स्टूडेंट इसको पहचान ही नहीं पाते हैं, ये यदि आपको ऐसे नजर आ जाए R one C O R two, पहचान सकते हो कि नहीं पहचान सकते हो, सी एस थ्री है ना, सी ओ सी एस थ्री, समझ रहे। तो ये क्या आपका कीटोन दिखाई दे रहा है, C O C double bond O है, ठीक है। उसके बाद एक चीज आप सब में नोटिस कर रहे हो कि यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ आ रहा है, कार्बोनिल ग्रुप इसको बोलते हैं, C double bond O, C double bond O, सब में आ रहा है, सब में आ रहा है, यस और नो। अब यहां पर यदि ऐसा ग्रुप है कि सी डबल वन ओ से यदि एच आ गया तो एल्डिहाइड, आर आ गया तो कीटोन, ओ एच आ गया तो एसिड, और एक्स यानी कि हेलोजन आ गया, जैसे मैंने सी एल ले लिया तो इसको बोलते हैं असाइल हेलाइड। जैसे यहाँ पर यदि सी एल है तो इसको क्या बोलेंगे, असाइल क्लोराइड। ठीक है, ये बात भी समझ में आ गई। यदि इसकी जगह एन एच टू आ गया तो क्या हो जाएगा, अमाइड। इसकी जगह यदि ओ आर आ गया तो क्या हो जाएगा, एस्टर। यदि मैं एस्टर का कोई एग्जांपल ले लूं तो C S three C double bond O O R है ना, ये क्या आपका एस्टर है। आर की सी टू एच फाइव रख दो, क्या हो गया एस्टर, पहचान में आ जाना चाहिए। फिर एक होता है आपका एसिड एनहाइड्राइड। अब एनहाइड्राइड क्या होता है, आपके पास एसिड है, दो एसिड लो, पकड़ो और उनमें से पानी निकाल दो। एसिड में से आप पानी निकालोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, एनहाइड्राइड मिल जाएगा। जैसे यदि मैं आपको बना के दिखाऊं कि एनहाइड्राइड कैसे बन रहा होता है, तो सिंपल सी बात है, आपके पास क्या है, C S three C double bond O, मान लो ओ एच, एक एसिड आपका ये रहा, दूसरा एसिड आपका कुछ इस तरीके का है, जरूर नहीं है सेम हो, अलग अलग हो सकते हैं। ठीक है, अब आप क्या कीजिए, इसमें से पानी निकाल दीजिए एच टू ओ। तो जब आप इसमें से पानी निकालोगे तो आपको जो कंपाउंड मिलेगा वो कुछ ऐसा होगा, C S three C double bond O, ठीक है, ओ आ गया इधर, ये C double bond O C H two C H three. तो यदि आप इसको देखो तो ये क्या था आपका, एसिड था, हाँ या ना, दोनों के दोनों एसिड थे, और इन दो एसिड में से आपने पानी निकाला, तो जब दो एसिड में से आप पानी निकालोगे तो हमको क्या मिल जाता है, एसिड एनहाइड्राइड। कोई डाउट कहीं पे आए तो बता देना, मैं एकदम सिंपल बेसिक से चल रहे हैं, कोई जल्दबाजी नहीं है। तो क्या हो जाएगा आपका एसिड एनहाइड्राइड। इसमें कोई प्रॉब्लम है, समझ में आ रहा है, ये सिंपल है। ठीक है, अच्छा एक और चीज, आपने इसमें से पानी निकाला तो एनहाइड्राइड बन गया। अब यदि आप वापस क्या करते हो, इसमें पानी डाल देते हो, फिर से यदि आप इसमें पानी डाल देते हो तो क्या होगा, हमको वापस एसिड मिल जाएगा। चेक करो कैसे, जब भी आप हाइड्रोलाइसिस करा रहे हैं, पानी डाल रहे हैं, इसका मतलब क्या है, आप हाइड्रोलाइसिस कराना चाह रहे हो, हाँ या ना, यानी कि H plus और OH माइनस एक साइड ऐड कर दो। जैसे मान लो आप इस डबल बॉन्ड को तोड़, इस बॉन्ड को तोड़ सकते हो या फिर इस बॉन्ड को तोड़ सकते हो। तो मान लो आपने इस बॉन्ड को तोड़ा तो इधर H और इधर OH, ठीक है। तो जब आप बनाओगे वापस से तो देखो यही बन रहा है कि नहीं बन रहा है, COH, इससे देखो ये बन रहा है कि नहीं बन रहा है, बन रहा है। समझ आ रहा है, सिंपल है कि नहीं है, बोलो। ठीक है, एसिड क्लोराइड भी, हाँ एसिड क्लोराइड ब्रोमाइड वो सब हो सकता है। ठीक है, नोट करना है किसी को तो कर लो। चलो अब आगे बढ़ते हैं NCERT की तरफ। तो ये सब पता होना चाहिए आपको प्रॉपर क्या कि किस तरीके से स्ट्रक्चर है, कि कैसे भी हो सकता है ये आपको इस तरीके से ओपन करके दिए हो, हो सकता है आपके छुपा रुस्तम तरीके से छुपे हुए हों, तो कैसे भी करके आपको पहचान में आ जाना चाहिए, देख के पता लगना चाहिए कि ये भाई साहब कीटोन है, क्या है, कीटोन है, दिखाई दे रहा है। ठीक है, ये क्या है आपका एस्टर है। तो चलो अब इनकी हम अब आगे आगे बात कर रहे होंगे।
तो यार पहले तो इस टॉपिक को देख लेते हैं कि हम पढ़ कैसे रहे होंगे। जैसा कि चैप्टर का नाम आपको पता चला, Aldehydes, Ketones और कार्बोक्सिलिक एसिड। तो कार्बोक्सिलिक एसिड NCERT में लास्ट में दिया हुआ है, तो उसकी प्रिपरेशन, रिएक्शंस, एसिडिटी वगैरह वो सब हम बाद में देखेंगे। तो अब हम शुरू करेंगे एल्डिहाइड और कीटोन, सिर्फ देख रहे होंगे, एसिड को अपन ड्रॉप कर रहे हैं फिलहाल के लिए, ठीक है। अब सुनना ध्यान से, यहाँ पर कुछ कंपाउंड दिए हुए हैं, तो ये बताया गया है कि इनके कहाँ कहाँ पर यूज हो रहा होता है। तो बहुत सारे फूड प्रोडक्ट में यूज होता है, मेडिसिनल यूज हो रहा होता है, तो इन सब के स्ट्रक्चर वगैरह की कोई जरूरत नहीं है। बट ये कभी कभी आपको पता है, पहले मैंने पढ़ाया था कि OH के बगल में CHO आ जाए तो उसको क्या बोलते हैं, सैलिसिल एल्डिहाइड, ठीक है। एल्डिहाइड आ रहा है, सैलिसिल एल्डिहाइड, और COH आ जाता था तो क्या बोलते थे, सैलिसिलिक एसिड। तो ये हमने पहले देखा था इलेवेंथ वाले, इलेवेंथ चैप्टर में, ठीक है। तो वो आपको पता है, इसका नाम याद रखना है। दूसरा ये भी आपको याद रखना है, सिनेमा एल्डिहाइड ना, तो ये क्या होता है, बेंजीन है ये, ये क्या आपकी बेंजीन है, और यहाँ पर C H double bond C H और C O O H, C H O, ठीक है। तो ये जो ग्रुप इस टाइप से ग्रुप आ रहा है, इसकी वजह से इसका जो नाम है उसको क्या बोल देते हैं, सिनेमा एल्डिहाइड। तो ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, बाकी इसमें और कुछ जानने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अब यहां से जो आपका टॉपिक है शुरू हो रहा है वो है आपका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर। इसके बारे में कई बार मैं आपको ज्ञान दे चुका हूं कि यदि आप NCERT का नॉमेनक्लेचर देखते हो तो चैप्टर वाइज दिया हुआ है, और चैप्टर वाइज नॉमेनक्लेचर पढ़ने में बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि आधे रूल यहाँ आधे रूल वहाँ, तो समझ में कैसे आएगा। तो मैंने कई बार आपसे कहा है कि जो आपका आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर का मेरा एक वीडियो पड़ा है ढाई तीन घंटे का, या फिर basic organic chemistry in five hours, वो आप देख लीजिएगा, तो उससे क्या आपका आईयूपीएसी एकदम से क्लियर हो जाएगा सभी का, अलग अलग नहीं पढ़ना पड़ेगा। हेलो अल्केन्स एंड हेलो एरीन्स में अलग पढ़ रहे हैं, अमीन्स का अलग पढ़ रहे हैं, एसिड का अलग पढ़ रहे हैं, एल्डिहाइड कीटोन का अलग पढ़ रहे हैं, ईथर का अलग पढ़ रहे हैं, फिनॉल का अलग पढ़ रहे हैं, अल्कोहल का अलग पढ़ रहे हैं, एरोमेटिक का अलग पढ़ रहे हैं, समझ रहे हो? तो वो सब आपको नहीं पढ़ना पड़ेगा। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब नॉमेनक्लेचर में आपको पता है दो चीजें होती हैं, एक तो आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर, दूसरा आपका कॉमन नेम। अब कॉमन नाम के बहुत सारे रूल्स रेगुलेशंस होते नहीं है, जो जनरली एक्सेप्टेड किया हुआ है, बहुत सारे लोग बोल रहे होते हैं, वो कॉमन नेम हो जाता है, बट फिर भी हम कुछ कुछ देख रहे होंगे। सबसे इंपॉर्टेंट आपका आईयूपीएसी, ठीक है। अब आईयूपीएसी के लिए एल्डिहाइड की यदि मैं बात करूं तो ये आपका एल्डिहाइड ग्रुप है CHO। लास्ट में क्या लगा देते हैं आप, AL, किसमें, एल्डिहाइड, सफिक्स हो गया, यस और नो। और यदि मैं कीटोन की बात करूं, C double bond O R, है ना, ये आपका कीटोन है। तो कीटोन में हम सफिक्स क्या लेते हैं बताओ, ओ एन ई। तो बस इतना आपको याद रखना है, बाकी जितने भी क्वेश्चन NCERT में दिए हैं वो प्रैक्टिस कर रहे होंगे। सफिक्स क्या लगाते हैं एल्डिहाइड के केस में, AL, ठीक है। कीटोन के केस में क्या लगा रहे होते हैं, ओ एन ई। समझ आ रहा है ना, सिंपल है ये, ठीक है, यस और नो। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले इन्होंने बात कर रखी है किसकी, कॉमन नेम की। तो कॉमन नेम का ऐसा कुछ रूल वगैरह नहीं है, बट कुछ कुछ जो दिए हैं वो आप पढ़ लो। क्या जैसे आपको पता है एसिड में जैसे ये था C S three C O H होता तो उसको हम क्या बोलते थे, एसिटिक एसिड। एल्डिहाइड है तो क्या बोलते हैं, एसिड एल्डिहाइड, समझ रहे हो? जैसे ये है सी ओ एच होता तो बेंजोइक एसिड, एक एसिड है ना, तो ये क्या हो जाएगा, बेंजल एल्डिहाइड। बेंजीन के ऊपर सी एच ओ आ जाए बेंजल एल्डिहाइड। ये इंपॉर्टेंट है, ये कॉमन नेम भी है और इसको आईयूपीएसी ने भी एक्सेप्ट कर रखा है ना, आईयूपीएसी नेम भी है ये क्या, बेंजल एल्डिहाइड। फिर एक और बात है, यहाँ पर ना इस तरीके से जो सब्स्टिट्यूएंट्स होते हैं उनको अल्फा बीटा गामा डेल्टा इस तरीके से हम नोट कर रहे होते हैं। चूंकि ये बार बार आपसे पूछा जाएगा, आने वाला है अल्फा बीटा है ना, gamma, alpha carbon beta carbon gamma carbon, alpha hydrogen beta hydrogen, कौन सी एसिडिक है, अल्फा है बीटा है गामा है, तो ये आपको पता होना चाहिए, पहचान में आना चाहिए कि अल्फा बीटा गामा हाइड्रोजन क्या होती है। तो यदि आप ध्यान से देखो तो यहां पर आपका क्या आ रहा है, कार्बोनिल ग्रुप आ रहा है। कार्बोनिल ग्रुप के बगल से जो शुरू हो रहा है ये, इसको अपन क्या बोलते हैं, अल्फा। देन चलते जाओ alpha beta gamma delta, delta की जरूरत नहीं पड़ती, गामा की बहुत रेयर होती है, सबसे ज्यादा जरूरत पड़ रही होती है हमको अल्फा और बीटा की पड़ रही होती है। ये बात समझ में आ गई है, तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम कहीं पे भी है तो आप बता सकते हो, सिंपल है ये, ठीक है। चलो तो ये सब जो नाम बता रहे थे कि आपको जो एसिड है एक हटा के क्या लगाना है, एल्डिहाइड लगाना होता है, तो ये कॉमन नेम है, आईयूपीएसी नेम नहीं है। अभी एक टेबल वगैरह भी आ रही होगी आगे, उसको देखेंगे। तो एल्डिहाइड के बारे में हो गया। अब यदि मैं कीटोन की बात करूं है ना, तो कीटोन के जो नाम है, जैसे दो अल्काइल ग्रुप आपके होते हैं कीटोन में, जैसे R one C double bond O R two, ये क्या है, कीटोन है, हाँ यार, ठीक है। कार्बोनिल ग्रुप है इसमें, ये वाला, ये क्या आपका कार्बोनिल ग्रुप होता है, ठीक है। अब इसमें भी आपको यदि कुछ, अ, जैसे लोकेशन वगैरह देना है तो अल्फा अल्फा डैश है ना, बीटा बीटा डैश करके चलती जाती है, गामा गामा डैश, इस तरीके से नामकरण कर रहे होते हैं। अब यदि आप इसमें कुछ कॉमन नेम देखो ध्यान से, जैसे ये है तो यहाँ पर C S three, C S three और ये सी डबल वन, तो सबसे छोटा यही है, इसका जो कॉमन नेम है वो क्या है, एसीटोन, ठीक है। अब यदि कहीं पे फिनॉल आ रहा है तो लास्ट में क्या लगाते हैं, फिनॉल, तो इसमें दो कार्बन है तो एस्टोफिनॉल। जैसे यहाँ पर एक दो तीन आ रहे हैं तो प्रोपियोफिनॉल, यहाँ पर बेंजीन आ रही है ना, बेंजो ग्रुप, ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे, बेंजोफिनॉल। ये क्या है इसके कॉमन नेम, ठीक है। इंपॉर्टेंट इसमें से ये दोनों है, ये दोनों बार बार यूज होंगे, एक ये एक ये, बाकी यूज नहीं हो रहे होंगे, तो ये दोनों आपको पता होना चाहिए कॉमन नेम, ठीक है। चलो तो थोड़ा सा टेबल की तरफ हम बढ़ते हैं, कहाँ है टेबल। अच्छा ये आईपीएससी है, तो ये तो मैं आपको एग्जांपल से समझा रहा हूँ, सेम चीज कि जो लास्ट में आप क्या लगा दोगे, एल्डिहाइड के केस में एल लगा रहे होगे, कीटोन के केस में क्या लगा रहे होगे, ओ एन ई लगा रहे होगे। तो सेम चीज यदि आपका एल्डिहाइड आता है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो एल्डिहाइड है यानी कि सीनियर फंक्शनल ग्रुप है ये, ठीक है। तो जब भी हम कार्बन की मेन चेन चूज करेंगे तो क्या देखते हैं, मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन कहाँ आ रहे हैं, है या ना। फिर नंबरिंग कर रहे होते हैं, नंबरिंग कहाँ से शुरू होती है बताओ, जहां पर सबसे कम नंबर किसको मिल रहा हो तो कार्बोनिल ग्रुप को, जैसे एल्डिहाइड है तो एल्डिहाइड को मिल रहा होगा, हाँ या ना, ठीक है। और फिर ध्यान उसके जो सब्स्टिट्यूएंट है उसको हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर वगैरह वो सब चीजें कर रहे होंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें यहाँ पर बताई गई हैं, इसको हम देखते हैं एक कुछ एग्जाम्पल की मदद से, ठीक है। चलो सबसे पहला हम लेते हैं एल्डिहाइड के कुछ आईयूपीएसी नेम। एल्डिहाइड, तो क्या याद रखना है आपको, एक तो ये पता होना चाहिए कि लास्ट में जो सफिक्स आता है वो क्या आता है, एल आता है। और जब भी हमने कार्बन की मेन चेन चूज करनी होती है तो उसमें मेक श्योर कि सबसे कम नंबर आपको किसको मिल रहा हो, एल्डिहाइड ग्रुप को, यानी कि जो कार्बन ग्रुप है उसको मिल रहा हो। ठीक है सर, प्लीज jee के लिए क्वेश्चन सीरीज लाइए, देखते हैं देखते हैं jee के लिए क्वेश्चन सीरीज वगैरह हो सकती है तो। ठीक है, अब सुनना, तो अब जब हम एल्डिहाइड का आईयूपीएसी शुरू कर रहे हैं तो यहां पर इसका प्रीफिक्स भी आ रहा होता है, लाइक ऑक्सो। ठीक है, क्या होता है प्रीफिक्स, ऑक्सो। अब ये सब कहां कैसे यूज होता है तो हम एग्जांपल से डायरेक्ट समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे सिंपल एग्जांपल मैं लेता हूं, सबसे छोटा एल्डिहाइड कौन सा होगा, सबसे छुटकू एल्डिहाइड कौन सा होगा, H C double bond O H, हाँ या ना, यही है, हाँ या ना। तो अब इसमें कितने कार्बन है, इसमें एक कार्बन है, तो एक कार्बन के लिए हम क्या यूज करेंगे, मीथेन। लास्ट में इसमें ई आती है, इसको हटा के यहाँ क्या लगा देंगे, एल। तो ये इसका क्या हो जाएगा आईयूपीएसी नेम, मीथेनल। सेम तरीके से यहाँ पर कितने कार्बन है, दो, तो इथेन लास्ट में क्या लगा देंगे, एल। यदि मैं तीन लेता हूं तो क्या हो जाएगा, C H three C H two C H O, क्या बोल देंगे इसको, प्रोपेनल, क्या बोल देंगे, प्रोपेनल। चलो ये बात आपको समझ में आ गई है। अब मान लो आप कोई एग्जांपल लेते हो, जैसे आपने ये एग्जांपल लिया, बड़ा सा एग्जांपल दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले मेन चेन चूज करनी है। तो मेन चेन कहां से, ये होगी ना मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन। तो अब आप क्या कर रहे होगे, यहां से इसमें नंबरिंग कर रहे होगे, ठीक है। तो जब आप नंबरिंग करोगे तो one two three four five six seven, कोई कंफ्यूजन था ही नहीं क्योंकि सबसे कम नंबर इसी को देना था, यस और नो, ठीक है। अब थ्री पर आपका सी एच थ्री ग्रुप आ रहा है और फोर पर आपका ब्रोमीन ग्रुप आ रहा है, तो इनका प्रीफिक्स आ रहा होगा, ये एज अ सब्स्टिट्यूएंट आ रहे होंगे, ये एज अ सब्स्टिट्यूएंट आ रहे होंगे। तो मिथाइल और ब्रोमीन में सबसे पहले ब्रोमीन आता है अल्फाबेटिकल ऑर्डर, तो फोर्थ पर आ रहा है, तो हम क्या लिखेंगे, फोर ब्रोमो थ्री मिथाइल, और इसमें सात कार्बन है तो हेप्टेन, और लास्ट में क्या लगा देंगे, एल, हेप्टेनल। ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। चलो फिर और आगे बढ़ते हैं। यदि आपको इसका आईयूपीएसी नेम देना, तो ये पहले तो देखो एल्डिहाइड है या कीटोन है, तो साफ साफ आपको दिखाई दे रहा है ये तो कीटोन है, साइक्लिक भी है, तो साइक्लिक के लिए हम आगे क्या लगा रहे होते हैं, प्रीफिक्स साइक्लो। अब इसमें नंबरिंग करोगे तो one two three four five, ये इसकी नंबरिंग हो रही है, है ना। अब थ्री पर आपका क्या आ रहा है, मिथाइल आ रहा है, थ्री पर क्या आ रहा है, मिथाइल आ रहा है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, थ्री मिथाइल। चूंकि साइक्लिक कंपाउंड साइक्लोपेन पांच है ना, साइक्लो लगाओ, साइक्लिक का पांच कार्बन का आ, ये रिंग है बेसिकली, ठीक है। तो साइक्लोपेंटेन और लास्ट में क्या लगा देंगे, ओ एन। अब कुछ स्टूडेंट कहेंगे सर यहाँ पर आपने नंबर क्यों नहीं लगाया वन ओ वन, तो यदि आप नंबर नहीं भी करोगे तब भी सेम स्ट्रक्चर बन रहा होगा, तो ऐसे केस में हम नंबरिंग अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ये है, ये क्या आपका साइक्लोहेक्सेन है, तो साइक्लोहेक्सेन और इस पे क्या लगा देंगे, सी एच ओ आ रहा है। तो यहां पर एक बात सुनना, कुछ स्टूडेंट इसका इस तरीके से नामकरण करेंगे, वैसे कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि डायरेक्ट एल्डिहाइड लगाओ, ठीक है।
साइक्लोहेक्सेन कार्ब एल्डिहाइड। तो एक पॉइंट याद रखना कि जब भी सी एच ओ नंबरिंग में इसका जो कार्बन है वो नंबरिंग में काउंट नहीं हो रहा है कार्बन, तब हम क्या लगाते हैं, कार्ब एल्डिहाइड। और या फिर डायरेक्ट इसको रट सकते हो कि जब जब एल्डिहाइड डायरेक्ट रिंग से अटैच्ड होगा तब तब कार्ब एल्डिहाइड आएगा। लिख लो क्या, जब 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 कार्बन किसका, किसी का भी सी डबल बॉन्ड का हुआ इसका है ना, डायरेक्ट सी एच ओ का भी हो सकता है, सी ओ एच का हो सकता है ना, रिंग से अटैच्ड होगा, रिंग से अटैच्ड होगा तब तब कार्ब लगाएँगे। मैंने इसको बहुत अच्छे से पढ़ाया है, यदि आप आईपीएससी का वीडियो देख लो तो आपको कोई डाउट नहीं रहेगा, जेई एडवांस के क्वेश्चन बन जाएँगे सारे के सारे। तब तब कार्ब लगाएँगे। ये बात आपको समझ में आ रही होगी, हाँ जी समझ में आ रही है, ठीक है। तो अब देखो ये क्या है, क्या नंबरिंग में जा रहा है, नहीं जा रहा है, डायरेक्ट रिंग से अटैच्ड। हाँ तो हम क्या लगाएँगे, साइक्लोहेक्सेनल नहीं बोलेंगे इसको, साइक्ले, साइक्लोहेक्सेन कार्ब Aldehydes में लगा रहे होंगे। जैसे यदि आप इसको ध्यान से देखो, ये एल्डिहाइड का तो नहीं है तो इसमें डायरेक्ट वायरेक्ट का कोई सीन नहीं है। अब सुनना, इसमें जब आप नंबरिंग करोगे तो यहां से हो रही होगी नंबरिंग फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। फर्स्ट पर जो ग्रुप आ रहा है इसको क्या बोलते हैं, फिनाइल ग्रुप, तो वन फिनाइल, तीन कार्बन है प्रोपेन, वन पर आपका ओ एन आ रहा है इसलिए वन ओ एन, ओ एन बोले तो वन पर आपका कीटो ग्रुप आ रहा है, तो इसका आईयूपीएसी नेम हुआ। यदि मैं इसके आईयूपीएसी की नाम बात करूं तो one two three four five, पांच कार्बन है, पेंट, दो पर डबल बॉन्ड आ रहा है टू इन है ना, डबल बॉन्ड है टू इन, और देन लास्ट में क्या लगाना ए एल। तो इस तरीके से हम क्या कर रहे होंगे, इनके आईयूपीएसी नेम बता रहे होंगे। थोड़ा सा और यदि आगे बढ़े, कुछ और चीजें दी हुई हैं, जैसे प्रीफिक्स का केस मैंने बताया था कि प्रीफिक्स जब आपको लगाना पड़े, यदि आप यहां पर देखो नंबर यहां से करेंगे one two three four five, I think ये दिख ही नहीं रहा होगा, नंबरिंग आपको नहीं दिख रहा है, कलर चेंज कर लेते हैं, one two three four five. अब ये जो है वो कीटोन है और ये क्या आपका एल्डिहाइड है, है ना, तो सीनियर क्या होता है आपका एल्डिहाइड होता है। अब इसमें ये क्या आएगा, एज अ प्रीफिक्स आ रहा होगा, तो इसके लिए हम क्या यूज करते हैं, ऑक्सो। क्या यूज करते हैं, ऑक्सो। तो वन टू थ्री, थ्री पर क्या आपका ऑक्सो ग्रुप, तो थ्री ऑक्सो, पांच कार्बन है, पेंटेन, और लास्ट में क्या लगा देंगे एल। ये बात समझ में आ गई। अब इसको देख लो, जैसे मैंने अभी पीछे लिखाया था, ये जो है इसको बेंजल एल्डिहाइड हम बोल सकते हैं, आईयूपीएसी ने इसको एक्सेप्ट कर रखा है। अब यदि नंबरिंग भी आप करना चाहो तो नंबरिंग यहां से करोगे one two three two three और फोर, फोर पर क्या आ रहा है आपका नाइट्रो ग्रुप आ रहा है, तो देखो ना फोर नाइट्रो, इसको क्या बोलेंगे बेंजीन, जैसे फोर नाइट्रो बेंजल एल्डिहाइड, ये क्या बेंजल एल्डिहाइड, तो फोर नाइट्रो बेंजल एल्डिहाइड हो गया। जैसा कि मैंने कहा था इसको एक्सेप्ट कर रखा है इसलिए हमने लिख दिया, बट जब जब C H O direct ring से अटैच्ड होगा तब तब कार्ब आएगा, यानी कि कार्ब एल्डिहाइड आएगा, ठीक है। तो अब यहां पर ध्यान से देखना, फोर नाइट्रो बेंजीन, आगे क्या लगाएंगे हम, कार्ब एल्डिहाइड। तो ये भी आईयूपीएसी नेम है इसका और ये भी आईयूपीएसी नेम है, दोनों के दोनों सही हैं, तो यहां पर कोई डाउट नहीं था। यदि आप इस केस को देखते हो तो ये, ये ग्रुप भी सेम है, ये ग्रुप भी सेम, नंबरिंग ऐसे कर दो one two three four five.
ठीक है। तो फिर थ्री पर क्या रहा आपका कीटो ग्रुप, यस और नो। अब इसमें कितने कार्बन है टोटल, पाँच कार्बन है। तो ये जो आपका बचा ये आपका सब्स्टिट्यूएंट है और ये भी आपका सब्स्टिट्यूएंट है। तो सेकंड और फोर्थ पर क्या आ रहा है, सब्स्टिट्यूएंट आ रहा है। तो सेकंड फोर्थ क्या हो जाएगा, डाई मिथाइल और पाँच कार्बन पेंटेन, थ्री पर क्या आ रहा है कीटोन, तो थ्री ऑन, इसका आईयूपीएसी नेम होगा। अब ये जो एग्जांपल है बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, क्या कि यदि आप इसको ध्यान से देखो तो तीन कार्बन, एक दो तीन, अब इससे ये सी एच ओ, ये सी एच ओ, ये सी एच ओ। अब यहाँ पर वो वाला रूल तो ब्रेक हो रहा है, यदि आप पाँच कार्बन चूज करो, मैक्सिमम नंबर ऑफ मतलब कार्बन आना चाहिए मेंशन में, तो आप ऐसे कर सकते हो, हाँ या ना। जब आप ऐसे करोगे तो ये एल्डिहाइड छूट रहा है, यदि आप ऐसे करते हो चार लेते हो तो ये एल्डिहाइड छूट रहा है, यदि आप सिर्फ और सिर्फ इन दोनों को लेते हो तो ये छूट जाता है, इन दोनों को लेते हो तो वो छूट जाता है। तो ये तो ना इंसाफी टाइप हो रही है चीजें, हाँ या ना। तो किसी के साथ भेदभाव नहीं हो, आइडेंटिकल ट्रीटमेंट दिया जाए सभी एल्डिहाइड को, ये एनसीईआरटी भी कह रही है। तो आइडेंटिकल ट्रीटमेंट कैसे दे सकते हैं हम उनको कि कोई भेदभाव ना हो इनके साथ। तो हम करते हैं भाई साहब, कोई बुरा ना माने, सबका ध्यान रखते हुए, है ना, सबका साथ सबका विकास, हम इसको मेंशन मान लेते हैं। जैसे ही इसको मेंशन माना, सारे के सारे एल्डिहाइड खुश, ओहो हमारी भी सुन ली गई है, हाँ या ना, ठीक है। तो अब आप नंबरिंग कर सकते हो वन टू थ्री, तो वन पर भी एल्डिहाइड है, टू पर भी एल्डिहाइड है, थ्री पर भी एल्डिहाइड है। तो इस टाइप के, क्योंकि अब यहाँ पर ध्यान रखना सी एच ओ ये जो कार्बन है इसको नंबरिंग में काउंट नहीं कर रहे हैं, तो हम क्या लगाएँगे, कार्बोएल्डिहाइड लगाएँगे। तो अब जब आप इसका नंबरिंग करोगे तो propane one two three, one two three tri, तीन आ रहे हैं, ट्राई है ना, तीन के लिए क्या यूज करें, ट्राई कार्बोएल्डिहाइड। तो ये क्या हो जाएगा, इसका आईयूपीएसी नेम हो जाएगा। समझ आया, यस और नो बोलो। चलो ठीक है, तो ये चीजें कुछ कुछ क्लियर हो गई हैं। अब एनसीईआरटी में एक टेबल दी है, इसको फटाफट देख लो, फटाफट मतलब फटाफट, ज्यादा टाइम बर्बाद इसमें नहीं कर रहे होंगे। सुनना, ये फॉन्ट पतला फॉन्ट दिख रहा है क्या आपको प्रॉपर? क्यों? इसका मैंने बताया था एच सी एच ओ, तो ये तो क्या आपका मीथेनल है, दो कार्बन है तो इथेनल हो जाएगा, यस और नो। तो इसको, इसका कॉमन नेम क्या होता है, फॉर्मेल्डिहाइड। यदि दो कार्बन है तो ये पहले बता चुका हूं मैं, इसको क्या बोलते हैं, एस्टल्डिहाइड। यदि आप इसको ध्यान से देखो, इसको ड्रॉ करोगे तो ये कुछ ऐसा बनना होगा structure, C H three C H C H three C H O. कितने कार्बन इसमें, एक दो तीन चार, तो एक दो तीन और एक ये है। तो ये जो ग्रुप है मेंशन यहाँ पे हो जाएगी वन टू थ्री, तो टू पर क्या रहा आपका मिथाइल, टू मिथाइल है ना, और देन प्रोपेनल, तो टू मिथाइल प्रोपेनल, तो इसका आईयूपीएसी नेम होगा। कॉमन नेम क्या हो जाएगा इसका, आइसोब्यूटाइल एल्डिहाइड, ठीक है, वो आपको पता होना चाहिए। दूसरा ये आपको कॉमन नेम याद नहीं रखने हैं, है ना, इसको भी छोड़ दो, कहीं यूज नहीं होता है। Acrolein C H two double one C S C H O बोलते हैं, तो जरूरत है इसकी सच नहीं पड़ेगी, इसको थोड़ा सा देख लेना। थैलेल्डिहाइड जब C H O C H O और तो पर आ जाए, और इसको देखो तो वन टू थ्री यानी कि मेटा है, और इसको क्या बोलते हैं, बेंजल एल्डिहाइड, तो क्या बोल देंगे इसको, एम ब्रोमो बेंजल एल्डिहाइड। तो इनके कुछ कॉमन नेम हो गए। अब फटाफट फटाफट हम आईयूपीएसी नेम देखते हैं। तो नंबरिंग कहाँ से करेंगे इसमें, वन से, यहाँ से वन टू थ्री, तो थ्री पर क्या आ रहा है आपका, मिथाइल आ रहा है तो थ्री पर आपका मिथाइल आ गया, साइक्लो आएगा क्योंकि साइक्लोहेक्सेन है वो, तो साइक्लोहेक्सेन। अब हम क्या लगाएंगे इसमें, कार्बेल्डिहाइड, क्योंकि डायरेक्ट रिंग से जुड़ा हुआ है, समझे? ठीक है। शिवम कह रहे हैं सर ये बहुत डिफिकल्ट है। अरे भाई एकदम सिंपल लगेगा, तुम टेंशन क्यों लेते हो, बस आईपीएससी को थोड़ा सा देख लेना, हाँ या ना, समझ ना आए तो बार बार पूछ लेना और एकदम सिंप्लीफाइड कर देंगे उसको। यदि मैं इसकी बात करूं, इसका आईपीएससी बताओ, तो चलो इसका आईपीएससी बता देते हैं थोड़ा सा, इसको कोपचे में ले जाते हैं, C H three C H, इससे जो ग्रुप लगा हुआ है, देखो जब ऐसे समझना आए ना तो सिंपल सा स्ट्रक्चर बना लिया करो, जैसे मैं बना रहा हूं ओ सी एच थ्री, इधर क्या आएगा सी एच ओ आ गया। अब इसमें कितने कार्बन भाई, तीन कार्बन है, वन टू थ्री। अब टू पर क्या आ रहा है, मिथॉक्सी ग्रुप आ रहा है, तो क्या हो जाएगा two methoxy propanal, that's it. अब ये तो सीधा सीधा एक दो तीन चार पांच, तो पेंटेनल हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, पेंटेन और लास्ट में एल लगा देंगे। यदि मैं इसकी बात करूं तो इसको भी देखो वन टू थ्री, टू पर डबल बॉन्ड आ रहा है, टू पर डबल बॉन्ड आ रहा है, तीन कार्बन है, तो प्रोपेन टू पर डबल बॉन्ड है तो टू इन और लास्ट में क्या लगा देंगे ए एल। सारे के सारे एग्जाम्पल किसके हैं, एल्डिहाइड के हैं। समझ आ रहा है? ठीक है। ये विकास पूछ रहा है कोपचे में क्यों सर, गजब हो। सर अल्कोहल फिनॉल ईथर का लाइव क्लास कब डाल रहे हैं? अल्कोहल फिनॉल ईथर नहीं हुआ है क्या अभी तक? क्यों अल्कोहल फिनॉल ईथर करा दिया कि नहीं कराया? करा दिया आई थिंक, मुझे जहां तक याद है, तो पता नहीं, देखना पड़ेगा, मेरे को रीचेक करना पड़ेगा हुआ है कि नहीं। सुनो बताओ कोई कंफर्म करके क्या लाइव अल्कोहल करा दिया है, अल्कोहल फिनॉल ईथर? यदि इसको देखो C H O C H O, ठीक है, यस और नो, तो यहां पर नंबरिंग करोगे तो वन और टू, तो बेंजीन, बेंजीन पर वन और टू, दो आपके क्या आ रहे हैं एल्डिहाइड ग्रुप आ रहे हैं, तो डाई कार्ब एल्डिहाइड। चूंकि C H O direct ring से जुड़ा हुआ है, जब जब रिंग से जुड़ा हुआ हो या फिर इसको हम नंबरिंग में काउंट ना करें तब तब क्या लगाते हैं, कार्ब लगा रहे होते हैं। हाँ जी सर ये बात तो भेजे में घुस गई, अब आगे बढ़ो। तो आगे हम इस एग्जाम्पल को देखते हैं, इसकी नंबरिंग करोगे वन टू थ्री, थ्री पर आपका ब्रोमो आ रहा है, ये बेंजीन है, ये कार्ब एल्डिहाइड है, तो क्या नाम बोल दोगे, थ्री ब्रोमो बेंजीन कार्ब एल्डिहाइड। दूसरा चूंकि आपको पता है कि इसको बेंजल एल्डिहाइड हम बोल सकते हैं, आईयूपीएसी ने कह दिया है, कॉमन नेम भी है और आईयूपीएसी नेम भी है, तो इसको क्या बोलेंगे, थ्री ब्रोमो, लास्ट में क्या लगा सकते हैं, बेंजल एल्डिहाइड लगा सकते हैं। समझ आया? बोलो। यस करवा दिया है, ठीक है। ये क्या बोले सर आप कहाँ रहते हो? हम इंदौर रहते हैं। नेक्स्ट है थोड़ी सी कीटोन के साथ बड़ा भेदभाव है यार, है ना, उसके तो बहुत सारे एग्जाम्पल ले लिए, इनके तो कम लिए। तो इसमें आईपीएससी नेम कुछ, आईपीएससी नेम तो सबके पता होना चाहिए। जैसे ये है कॉमन नेम की मैं बात करूं तो कॉमन नेम कैसे, पहला एग्जांपल देखो क्या है वो, ऊपर ही लिख लेते हैं इसको, जगह बच जाएगी अपने पास। सी एच थ्री है ना, सी डबल बॉन्ड ओ, ये क्या आपका C H two, then C H two C H three. Numbering कहाँ से करेंगे, नंबरिंग इधर से करेंगे, तो one two three four five, पांच है, टू पर ओ एन आ रहा है, तो पेंटेन टू ओन क्या हो जाएगा इसका बताओ, आईयूपीएसी नेम। कॉमन नेम की यदि मैं बात करूं तो एक आपका इधर मिथाइल आ रहा है और इधर आपका एन प्रोपाइल आ रहा है, तो नाम क्या हो जाएगा, methyl N propyl ketone, M N O P, P बाद में आता है इसलिए अल्फाबेटिकल ऑर्डर हम यहाँ पर देख रहे होते हैं। यदि मैं इसकी बात करूं तो इसको भी खोल लो, है ना, क्योंकि ऐसे तो पल्ले नहीं पड़ता कि क्या है क्या नहीं है। यदि आप इसको ओपन करके देखते हो तो ये क्या है बेसिकली सी एच थ्री है ना, दो सी एच थ्री है, तो ये ऑफकोर्स सी एच, दो सी एच थ्री सी एच पे, तो एक और दो, तो देन आपका सी डबल बॉन्ड ओ है, देन आपका सी एच है, और इधर भी आपके दो सी एच थ्री। हाँ सर जी, तो ये तो हम पहले भी देख चुके इसका, पर फिर से बता देता हूँ यहाँ आया तो। तो यदि आप इसको देखोगे one two three four five और टू और फोर पर मिथाइल है, तो टू फोर पर डाई मिथाइल और पेंटेन थ्री पर क्या है आपका ओ एन, तो ये क्या होगा इसका आईयूपीएसी नेम हो गया, ठीक है। अब यदि कॉमन नेम की बात करें तो ये जो ग्रुप है ये कौन सा है, आइसोप्रोपाइल ग्रुप, दोनों साइड सेम है, तो इसलिए हम क्या बोल देंगे डाई आइसोप्रोपाइल कीटोन, समझ रहे। जैसे मान लो कोई ऐसा है, कॉमन नेम की बात करूं C H three C double one O C H three, तो इसको क्या बोलेंगे डाई मिथाइल कीटोन। यदि इधर भी इथाइल है इधर भी इथाइल है तो डाई इथाइल कीटोन, समझ में आ गया, ठीक है। बाकी तो हटाओ इसको, और इसका आपको और क्या देखना है आईयूपीएसी नेम, तो ये वन टू, टू पर क्या आ रहा है आपका मिथाइल आ रहा है, तो टू मिथाइल साइक्लोहेक्सेनोन। यदि मैं इसकी बात करूं तो इसको ओपन कर लो भाई सब, कैसे करोगे देखो सी एच थ्री देन इस पर सी एच थ्री है, then C double bond C, ये एच है यहाँ पर है ना, C double bond O C H. तो कहाँ से नंबरिंग करेंगे, यहाँ से करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव, तो टू पर डबल बॉन्ड आ रहा है और फोर पर आपका मिथाइल आ रहा है, तो फोर मिथाइल, पांच कार्बन पेंट, थ्री पर डबल बॉन्ड है, थ्री इन, और टू पर कीटोन है तो टू ऑन। इसको अपन क्या बोलते हैं बताओ, इसका ये आईयूपीएसी नेम होगा। कॉमन नेम इसका होता है मिस्टाइल ऑक्साइड, मेरे को भी याद नहीं है तो आपको यदि लगे तो कर लेना, बाकी पूछते उससे नहीं है। तो यहाँ पर आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर खत्म होता है जो वो आपका NCERT में था। अब यहाँ से थोड़ा सा हम बातचीत करते हैं इसके स्ट्रक्चर की। किसकी? स्ट्रक्चर की। ये क्या ले यहाँ पर जो दिया हुआ है इसको मैं छेड़छाड़ नहीं कर रहा हूं, मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। स्ट्रक्चर ऑफ कार्बोनिल ग्रुप, ठीक है। तो आपको पता है कि कार्बोनिल ग्रुप कुछ इस तरीके से होता है, इसको क्या बोलते हैं अपन, कार्बोनिल ग्रुप बोल रहे होते हैं, हाँ जी, ठीक है। तो थोड़ा सा यदि आप इसका हाइब्रिडाइजेशन की बात करो तो एक दो तीन, कितने बॉन्ड है इसमें, तीन बॉन्ड है, तीन सिग्मा बॉन्ड है। तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा इसका, sp2 होगा। यदि इसका हाइब्रिडाइजेशन sp2 है तो इसका जो बॉन्ड एंगल, ये क्या है, ट्राइगोनल प्लेनर, क्या हो जाएगा, ट्राइगोनल प्लेनर। तो जैसे ही मुझे ये पता चला कि ये ट्राइगोनल प्लेनर है तो ये हमसे कहेगा भाई साहब हम ऐसे नहीं देखते हैं, हम ट्राइगोनल प्लेनर देखते हैं, आपने स्ट्रक्चर हमारा गलत बनाया है, जरा सही बना दो, तो हम इसको सही कर देंगे, इस तरीके से हम बना देंगे, हाँ या ना। तो ट्राइगोनल प्लेनर हो गया। अब यदि आप इस एंगल को देखो तो ये जो एंगल है ये क्या होता है, 120 डिग्री होता है। तो ये बात आपको समझ में आ रही है क्या कि ये जो स्ट्रक्चर है वो कार्बोनिल ग्रुप का स्ट्रक्चर है, कीटोन में भी लागू होता है, एसिड में भी होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये जो है आपके सिग्मा बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड कितने इसमें, सिग्मा बॉन्ड कितने आपके इसमें तीन है, ठीक है। पाई बॉन्ड कितना है आपका एक, तो ये एक सिग्मा है और एक क्या यहाँ पर पाई बॉन्ड है, और 120 डिग्री एंगल है, ट्राइगोनल प्लेनर इसका स्ट्रक्चर है, ठीक है, ठीक है। 120 डिग्री ये तो मैंने आपको बता दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा एक और पॉइंट है वो आपका यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको समझने की कोशिश करना। क्या कि ये जो स्ट्रक्चर है ना सी डबल बॉन्ड, अच्छा ये प्लेनर है, जैसे यदि आप इसको ध्यान से देखो एसपी टू हाइब्रिडाइज, ये प्लेनर है। जब ये प्लेनर है इस टाइप से है मान लो, तो कोई भी अटैक ऊपर से कर सकता है, नीचे से कर सकता है, यानी कि दोनों साइड से इस पर अटैक हो सकता है। इस बात से सुनना, जैसे मान लो ये ओसवाल की किताब अपन ने उठाई, ठीक है, यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ और ये ग्रुप इस तरीके से ट्राइगोनल प्लेनर है, हाँ या ना। अब ये अटैक यहाँ से भी कर सकता है, नीचे से भी कर सकता है, दोनों साइड से कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ रहे, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए प्लेनर में कैसे क्या सीन हो रहा होगा। ओके, अब सुनना, इसमें एक पाई बॉन्ड होता है, ये मैं आपको बता चुका हूँ, 120 डिग्री एंगल होता है। दूसरा, यदि हम इसके नेचर की बात करें तो ये बात आपको पता है कि जो ऑक्सीजन है इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन से ज्यादा होती है। बचपन से चीखते चिल्लाते आ रहे हैं तो अभी तक आपको ये रट गई होगी, नहीं रटी है तो थोड़ा सा ध्यान दें अपने आप पर। तो यदि कार्बन से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑक्सीजन की है तो ऑक्सीजन क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन यहाँ से खींच लेगा, तो इस पर डेल निगेटिव आ जाएगा, इस पर क्या आ जाएगा, डेल पॉजिटिव आ जाएगा। यस और नो? तो वही सब चीज कह रहे हैं कि कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, कार्बन से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी, ऑक्सीजन की है। यस और नो? तो यहाँ से ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन खींच लेता है, इसलिए इस पर क्या जाता है, डेल पॉजिटिव आ जाता है। और जब यहाँ पर डेल पॉजिटिव आ रहा है तो एक बात तो साफ समझ में आ गई कि ये जो सीओ बॉन्ड होता है, सीओ बॉन्ड जो होता है, सीओ बॉन्ड ये क्या होता है, पोलर होता है। क्या होता है, पोलर होता है नेचर में, ठीक है। ये बात भी समझ में आ गई। अब आपको ये पता है कि कार्बन पर डेल पॉजिटिव आ रहा है, ध्यान से सुनना, तो यहाँ पर अटैक कौन करेगा, इलेक्ट्रोफाइल करेगा या न्यूक्लियोफाइल। तो कई बार मैं आपको बता चुका हूं, इलेक्ट्रोफाइल जो होता है ई पॉजिटिव इस तरीके से हम लिख रहे होते हैं, न्यूक्लियोफाइल को इस तरीके से लिख रहे होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन लवर होता है और ये पॉजिटिव लवर, पॉजिटिव चार्ज जहां पे भी दिखेगा बड़ी मोहब्बत होती है, वहां पर ये अटैक कर देता है। तो अब इस न्यूक्लियोफाइल को क्या देखा बताओ, इस न्यूक्लियोफाइल को क्या देखा, ये तो यहां पर अटैक करेगा, हाँ या ना, इलेक्ट्रोफाइल यहां पर अटैक करेगा, चलो वो बात होगी। दूसरा, अब यदि आप इसको देखो तो ये क्या कर रहा है, लोन पेयर ले रहा है, तो ये जो कार्बन है ना, है ना, इस कार्बन की वजह से ये लुईस एसिड की तरह एक्ट कर रहा होता है। अब इस पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है तो ये देता है, तो ये लुईस बेस की तरह काम कर रहा होता है। तो ये चीज आपको यहाँ पर इन्होंने बताई हुई है, तो ये सब आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद है कि आखिर हम एल्डिहाइड और कीटोन को बनाते कैसे हैं, स्ट्रक्चर आपको समझ में आ गया। अब हम इसकी पढ़ रहे हैं प्रिपरेशन, ठीक है।
सर हम लोग हमेशा कार्बन के साथ हाइड्रोजन ही क्यों लगाते हैं? ये किसने कहा कि हम हमेशा कार्बन के साथ हाइड्रोजन लगाते हैं? जरा ये देखिए कार्बन के साथ ऑक्सीजन है, यहाँ पर देखिए कार्बन के साथ ओ OH है, है ना, ऑक्सीजन ऑक्सीजन, समझ रहे? कुछ और भी आप लगा सकते हो, कार्बन लगा दो इधर, ठीक है, इधर आगे चेन बढ़ाओ इसकी, इधर कार्बन लगा दो, इधर कार्बन लगा दो, तो इस कार्बन पर हाइड्रोजन कहाँ आया? अब हम हाइड्रोजन इसलिए लगाते हैं क्योंकि मैक्सिमम कंपाउंड हाइड्रोकार्बन के पाए जाते हैं। हम हाइड्रोकार्बन को अलग से पढ़ रहे हैं, फिर हाइड्रोकार्बन के डेरिवेटिव्स पढ़ रहे हैं, ऑर्गन केमिस्ट्री की डेफिनेशन क्या थी, है ना, हाइड्रोकार्बन उनके डेरिवेटिव की स्टडी। कैसा बाइजात सा क्वेश्चन पूछते हो आप लोग, क्यों भैया? मार्क एनसीईआरटी पीडीएफ दे दो, सेल्फ स्टडी करना है यार, मार्क तो की नहीं। ये सब पीडीएफ मैं डाल डाल रहा हूँ ग्रुप पे, at the rate Singh Sahab chemistry, वहां पर सर्च करो तो मिल रही होंगी, समझ रहे सर? मेंस लेवल का पढ़ा दीजिए। हाँ जी चल रहा है, वो सब आएगा इसी में से, मतलब जो एनसीईआरटी में थोड़ा सा उससे ऊपर उठ के। चलो अब प्रिपरेशन के लिए यदि मैं पूछूं कि अभी तक आपने जो पढ़ा है, है ना, उसके बेसिस पे मैं आपसे कहूं कि आप बताइए किस तरीके से हम इसको प्रिपेयर कर सकते हैं, तो आपके दिमाग में सबसे पहला मेथड क्या आता है कि किस तरीके से इसको प्रिपेयर कर सकते हैं, बोलो। तो साफ साफ आपको दिखाई दे रहा है क्या कि प्रिपरेशन हम कर सकते हैं किससे, अल्कोहल से। कैसे कर सकते हैं बताओ? मैंने आपको कहा था कि जो आपका यूनिट इलेवेंथ है, यदि आप वन डिग्री अल्कोहल है, ठीक है, प्राइमरी अल्कोहल है, इसका ऑक्सीडेशन करवा देते थे, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते थे बहुत सारे, है ना, तो हमको क्या मिल जाता था, एल्डिहाइड मिल जाता था। हाँ सर, कुछ कुछ समझ में तो याद तो आ रहा है। तो आप इस तरीके से एल्डिहाइड बना सकते हो। दूसरा, यदि आपके पास टू डिग्री अल्कोहल है और इसका ऑक्सीडेशन आप किसी के साथ भी करा दो, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लो या फिर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लो, जब आप इसका ऑक्सीडेशन कराते हो तो हमको क्या मिलता है, यहाँ पर कीटोन भैया मिल जाते हैं। तो ये बात भी आपके बेसिस में घुस गई, सिंपल था ये, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं थी, ठीक है। दूसरा था यहाँ पर डीहाइड्रोजनेशन ऑफ अल्कोहल। डीहाइड्रोजनेशन का मतलब क्या है, आप हाइड्रोजन निकाल रहे हो, तो आपको पता है कॉपर के साथ आप 570 पर 573 डिग्री पर हीट कर रहे होते थे, सेम चीज वन डिग्री को करते थे कॉपर के साथ हीट तो एल्डिहाइड मिलता था, टू डिग्री को करते थे तो कीटोन मिलता था। तो यहाँ से भी बना सकते हैं, ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर नेक्स्ट मेथड है इसका फ्रॉम हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन से हम कैसे एल्डिहाइड और कीटोन बनाएं, तो एक प्रोसेस है इसमें बाई ओजोनोलाइसिस। तो अब थोड़ा सा हम ओजोनोलाइसिस को समझ लेते हैं, कैसे जिंक डस्ट और उसके बाद हम पानी डाल के यहाँ से प्रोडक्ट बना रहे होते हैं। तो इसके लिए हमको अलग स्लाइड लेनी पड़ेगी, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा। कहीं पे कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा कहीं पे भी, ठीक है। सुनो, किसकी बात कर रहे हैं हम, ओजोनोलाइसिस। ओजोनोलाइसिस ये हाइड्रोकार्बन में भी दिया हुआ है। तो ओजोनोलाइसिस से हम किस तरीके से, ओजोनोलाइसिस से हम किस तरीके से एल्डिहाइड और कीटोन बना सकते हैं, सिंपल सी बात है। इसका तो एक तो मैंने तरीका बता रखा है आपका, क्या तरीका था, डबल बॉन्ड तोड़ो, ओ जोड़ो। रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस पढ़ रहे हैं हम, ठीक है, ऑक्सीडेटिव भी होता है, ओ जोड़ो। तो अब इसका पहले तो आपको रिएजेंट भी पता होना चाहिए, वरना पता चले कहीं पे भी कुछ देखा और डबल वन तोड़ के ओ जोड़ने शुरू हो गए, तो आपको ये पहचान में आ जाना चाहिए कि ओजोनोलाइसिस की बात कर रहे हैं, हाँ या ना। तो यदि कोई भी मैं सिंपलेस्ट कंपाउंड ले लूं तो C H two double bond C H two, ये सबसे सिंपल कंपाउंड है। यदि आप इसमें क्या करते हो, फर्स्ट ओ थ्री है ना, ओजोन डालते हो, सेकंड स्टेप में पानी, जिंक और देन पानी दे देते हो, ठीक है, जिंक रेस्ट और पानी। तो अभी आपको क्या करना है, जो डबल बॉन्ड आपको दिख रहे हैं इसको तोड़ दो और क्या लगा दो यहाँ पर, ऑक्सीजन लगा दो, इधर भी ऑक्सीजन लगा दो। तो प्रोडक्ट क्या बना, C H two double bond O, इधर क्या बना, double bond O C H two. तो आप देख पा रहे हो ये बेसिकली एच सी एच ओ है और ये क्या है, एच सी एच ओ है। तो हमको यहाँ पर क्या मिल गया, एल्डिहाइड मिल गया। हाँ सर, ये बात तो आपको समझ में आ गई। तो मैं कहता हूं ये क्या है, यहाँ पर लिख लेना है ना, एच सी एच ओ आ रहा है, ये बात आपको समझ में आ गई। अब आपके दिमाग में आएगा सर इससे तो एल्डिहाइड बना, नहीं, इससे एल्डिहाइड दोनों बन सकते हैं, दोनों कीटोन बन सकते हैं, एक एल्डिहाइड और एक कीटोन बन सकता है, मिक्सर बन सकता है। कैसे, आप क्या कीजिए, यहां पर एक एग्जांपल ले लीजिए, C H three C H two और सी एच ले लो यहाँ पर ओनली, डबल बॉन्ड कार्बन, इधर आपका सी एच थ्री और इधर आपका सी एच थ्री। अब मैंने कहा कि आपने इसका ओजोनोलाइसिस कराया, ओजोन डाला, जिंक और एच टू, ये ओजोनोलाइसिस आप करा रहे हैं। आप जैसे ही आपको ये कहीं दिखाई दिए तो आप तुरंत पहचान लीजिएगा, समझ जाइएगा कि ये हमसे ओजोनोलाइसिस की बात करवाना चाहते हैं। तो अब क्या करें, डबल बॉन्ड तोड़िए ओ जोड़िए, डबल बॉन्ड तोड़ो ओ जोड़ो। तो ये डबल बॉन्ड है, पुटक पुटक तोड़ दो यहाँ से, बट ठीक है, इधर आपका डबल बॉन्ड ओ लगा दो। जब आप डबल बॉन्ड ओ तोड़ रहे हो तो ध्यान रखना, डबल बॉन्ड तोड़ रहे हो ओ जोड़ रहे हो तो ऐसे दोनों साइड जोड़ना है। तो ये क्या जाएगा आपका C S three C H, इधर क्या आएगा डबल बॉन्ड ओ, इधर क्या जाएगा सेम डबल बॉन्ड ओ, ये आपका कार्बन, ऊपर सी एच थ्री, इधर आपका सी एच थ्री। समझ आ गया, चमक गया? हाँ जी। तो ये दो प्रोडक्ट आपके बन गए। यदि आप इन दोनों को ध्यान से देखते हो तो ये क्या आपका C S three C double bond O H, ये आपको एक मिला आपको एल्डिहाइड और दूसरा आपको मिला क्या कीटोन, यानी कि C H three C double bond O C H three. तो क्या हम यहां से एल्डिहाइड बना सकते हैं ओजोनोलाइसिस से? हाँ। कीटोन बना सकते हैं, हाँ। कीटोन और एल्डिहाइड बना सकते हैं, सॉरी कीटोन और एल्डिहाइड का मिक्सर तो आपको दिखाई दे रहा है, ये एल्डिहाइड थे दोनों, ये एल्डिहाइड और कीटोन थे। अब इस कार्बन की जगह सी एच थ्री लगा दो, दोनों कीटोन हो जाते, समझ रहे हो? और बहुत सारे क्वेश्चन इससे आपको देखने के लिए मिल रहे होंगे। ये क्या कहना है स्पेशली भैया बायोमोलिक्यूल्स, पॉलीमर, हाइड्रोजन chemistry, हाँ हाँ मैं करवाऊंगा, थोड़ा सा पेशेंस रखो यार, ठीक है।
तो ओजोनोलाइसिस समझ में ओजोनोलाइसिस ओ थ्री ओजोन से रिलेटेड ओजोन क्या है? ओ थ्री तो आपको ये इस तरीके से याद रखना और सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। इससे जेईई एडवांस में भी क्वेश्चन आते हैं, तो इसको आपको थोड़ा सा याद रखना है, हो रही होंगी चीजें। अब वापस हम चलते हैं किसकी तरफ, NCERT की तरफ। तो NCERT में यहाँ पर एक और रिएक्शन दे रखी है, वो रिएक्शन क्या है, बाई हाइड्रेशन ऑफ अल्काइंस, ठीक है। अल्काइन का यदि आप हाइड्रेशन कर रहे होते हो तब भी हमको क्या मिल जाता है, एल्डिहाइड मिल जाता है। तो इसमें एक सिंपल सा एग्जांपल ले लेता हूँ, ऐसे तो कुछ पल्ले नहीं पड़ेगा आपको। जैसे मैंने इथाइन लिया, यहाँ पर क्या लिया, इथाइन, इसको क्या बोलते हैं अपन, इथाइन बोलते हैं, ठीक है। इसमें हम क्या कर रहे हैं, इसकी रिएक्शन हम पानी के साथ करा रहे हैं, दूसरा in presence of H G S O four, है ना। तो मैं सिर्फ लिख देता हूँ, देखो एच जी टू प्लस भी दिया सकता, जा सकता है आपको, और ये एच प्लस, तो इसका मतलब क्या है, H two S O four है और दूसरा क्या है, एच जी एस ओ फोर है। तो आपको क्या करना है, जब आप ये जो अब भी आपको इथाइन देखिए तो यहां से जो हमको मिलता है वो कुछ इस तरीके से C S three C double bond O H मिल जाता है, और इसको हम क्या बोल देते हैं, इथेनॉल, समझ रहे। तो एक्चुअली में होता क्या है, ये तो आपको प्रोडक्ट बन गया फाइनल। अब एक्चुअली में इस रिएक्शन को आप कैसे कर रहे हो, कैसे ध्यान रखोगे, तो पानी ही आपको ऐड करना है। तो एक जगह H, एक जगह OH, तो जब आप यहां पर मान लो आपने H ऐड कर दिया तो इधर क्या कर दो, OH ऐड कर दो, यस और नो, ठीक है। अब आपको पता है कि ये क्या कर जाएगा, टोटोमर्ज कर जाएगा, टोटोमर्स है ना, टोटोमर्जम, टोटोमर्जम, ठीक है। यहाँ से टोटोमर्जम हो जाएगा, यानी कि इधर डबल बॉन्ड ओ आ जाएगा और इधर आपका सिंगल बॉन्ड रहेगा, डबल बॉन्ड ओ आ गया तो हमको क्या मिला, इथेन मिल गया। तो इस तरीके से रिएक्शन हो रही होती है। तो ये भी आपको समझ में आ गया, ओजोनोलाइसिस आपको समझ में आ गया। One degree to one degree alcohol का ऑक्सीडेशन कराओ एल्डिहाइड बनता है, टू डिग्री का कराओ तो कीटोन बनता है, ये बात भी आपको क्लियर हो गई है। तो वो दोनों का था, जो भी हम प्रिपरेशन देख रहे थे उसमें एल्डिहाइड और कीटोन दोनों आ रहे थे कि दोनों की हम प्रिपरेशन एक साथ कैसे कर सकते हैं। अब है सिर्फ और सिर्फ एल्डिहाइड। तो यहां पर जो कुछ रिएक्शंस हैं, बहुत सारी रिएक्शंस आपको रटनी है, कोई दूसरा तरीका नहीं है, ठीक है, यस और नो। अब सुनना ध्यान से, क्या पहली रिएक्शन हम पढ़ रहे हैं अभी प्रिपरेशन ऑफ एल्डिहाइड, सिर्फ और सिर्फ हम एल्डिहाइड की बात कर रहे हैं कि एल्डिहाइड को हम कैसे बना सकते हैं, है ना, ठीक है। तो यहां पर क्या रहा है, फ्रॉम एसाइल क्लोराइड, यदि आपके पास इस तरीके से बेंजोइल क्लोराइड है, benzene C double O C L, है ना, तो यदि आप इसकी रिएक्शन करा देते हो किसके साथ, H two P D barium sulphate, और इसको हम क्या बोलते हैं, रोजनमुंड रिडक्शन बोल रहे होते हैं। तो ये C double bond C H C L, इसके क्या क्या जाता है, एल्डिहाइड, यस और नो। तो बेसिकली सी एल के एच आ गया, that's it, है ना। तो इसको रिड्यूस कर देता है किसमें, एल्डिहाइड में, तो हमको क्या मिल जाता है, बेंजील एल्डिहाइड। तो आपको याद रखना है कि रोजनमुंड रिडक्शन क्या कर रहा होता है, बताओ रोजनमुंड रिडक्शन क्या कर रहा होता है। हाँ, तो जो आपका बेंजोइल क्लोराइड है, है ना, यदि आप इसकी reaction H two P D barium sulphate के साथ कराते हो तो इसको रिड्यूस कर देता है किसमें, एल्डिहाइड में, बेंजल एल्डिहाइड बना देता है। डायरेक्ट रिएक्शंस का यूज करा रहे होंगे, डायरेक्ट रिएक्शन का यहाँ पर ध्यान रखना, ये जो एच टू है, ठीक है, यहाँ पर देखो acid chloride is hydrogenated over catalyst palladium on barium sulphate, ठीक है। तो कैटालिस्ट का प्रॉपर यूज हो रहा है, एच टू क्या करता है, रिडक्शन का काम कर रहा होता है, ठीक है। तो एक एच सी एल के साथ भाग जाएगा और दूसरा एच वहां लग जाएगा, तो इस तरीके से हमको एल्डिहाइड मिल रहा होगा।
नेक्स्ट है फ्रॉम नाइट्राइल्स और एस्टर। नाइट्राइल और एस्टर से हम किस तरीके से एल्डिहाइड बना सकते हैं। अगेन नेम रिएक्शन है, तो मैं एक तरीका बता रहा हूं, आप शॉर्ट नोट्स बनाते रहिए साथ साथ। जैसे पहली रिएक्शन हमने यहाँ पर क्या पढ़ी, पहले तो हमने देखा था one degree alcohol oxidation aldehyde, तो जो माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है उससे करा लो। फिर सेकंड डिग्री में हमने देखा था कीटोन बनने थे, फिर हमने ओजोनोलाइसिस देखा था, तो आपको लिखते रहना सारी चीजें। फिर मैंने हाइड्रेशन ऑफ अल्काइन देखा था। अब नाइट्राइल और एस्टर से कैसे बनाएंगे, तो एक चीज है सिंपल सी, पहले आप लिखो नाइट्राइल क्या होता है, सी एन, एस्टर क्या होता है, C double bond O O R, ये आपका एस्टर है, यस और नो। तो जब आप नाइट्राइल की रिएक्शन इसके साथ कराते हो, किसके साथ, S N C L two S C L, तो इसको हम क्या बोलते हैं, ये यहां से जो रिएक्शन है ओवरऑल, इस रिएक्शन का नाम है स्टीफन रिएक्शन, ठीक है। तो जब भी आप रिएक्शन आरसीएन की यानी कि नाइट्राइल की reaction S N C L two plus S C L के साथ करा रहे हो, तो आपको ऊपर लिख लेना है स्टीफन रिएक्शन, इसमें रिएजेंट, अ, क्या होता है और आपका जो रिएक्टेंट है वो क्या होता है, ठीक है। रिएक्टेंट और रिएजेंट दोनों क्या है वो आपको प्रॉपर लिख लेना है। Then ये फाइनल प्रोडक्ट क्या बना रहे हैं, एल्डिहाइड। एक बात याद रखना कि यहाँ पर जितने कार्बन है उतने ही कार्बन यहाँ पर हो रहे होंगे। जैसे मैं कोई एक नॉर्मल एग्जांपल ले लूं, C H three C N ये है, तो जब आप इसका रिडक्शन करा रहे होगे नाइट्राइल का, यानी कि स्टीफन रिएक्शन कराओगे, तो यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनेगा वो सी एच थ्री और इस सी एन की जगह सी एच ओ आ जाएगा। तो यदि आप नोट डाउन करो इसको ध्यान से, तो यहाँ पर दो कार्बन और इधर भी क्या थे आपके दो कार्बन थे। समझ आया, सिंपल है ये स्टीफन रिएक्शन, ठीक है। दूसरा ये, ये, ये आपका इंटरमीडिएट बनना कैसे बनना होता है, तो उसको भी आप देख सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, है ना। तो ये जो आपके थे यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड, उसमें से एक हाइड्रोजन इधर लगा दो, एक हाइड्रोजन उधर लगा दो, है ना। तो यहाँ पर डबल बॉन्ड बचा, then आप इसका हाइड्रोलाइसिस कर दो। जब आप इसका हाइड्रोलाइसिस करोगे तो डबल बॉन्ड ओ और आपका एच टू, इस तरीके से आपका हाइड्रोलाइसिस हो रहा होगा, ठीक है। तो देख सकते हो उसकी नीड वैसे आपको पड़ेगी नहीं, जरूरत उसकी नहीं पड़ेगी, ठीक है। दूसरा और क्या तरीके हो सकते हैं, एक और मास है डायबल एच, ये भी क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट है डायबल एच। तो ये जो डायबल एच है इसके बारे में एक तो हमको काम पता होना चाहिए, काम क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट, क्या करता है, रिड्यूस कर रहा होता है, ठीक है। डायबल एच का फुल फॉर्म क्या है, D for di, I for iso, B for butyl, A for aluminium hydride, L for aluminium hydride. तो डायबल एच का फुल फॉर्म नोट डाउन करो, क्या नोट करते आओ चाहिए। डायबल एच को क्या बुला रहे होते हैं, बोलो di iso, di iso butyl aluminium hydride. अब ये डाई आइसो क्या होता है, आइसोब्यूटाइल पता है, आइसोब्यूटाइल पता है, C H C S three C H two C H three, ये आपका आइसोब्यूटाइल है, है ना। अब ये क्या है, एल्यूमिनियम से जुड़ा हुआ होता है, दो होते हैं ये, तो दो यदि आइसोब्यूटाइल हैं तो अब इसमें कुछ और बचा तो एक आपका क्या हो जाता है, आपका हाइड्रोजन, तो एक आपका हाइड्रोजन हो जाता है। तो इस तरीके से भी लिखा हुआ हो सकता है एल्यूमिनियम, इस तरीके से भी लिखा हुआ होता है एल्यूमिनियम और ये हाइड्रोजन है, ये क्या आपका आइसोब्यूटाइल, इस तरीके से भी आपको देखने के लिए मिल सकता है। तो डायबल एच के तीन तरीके, एक तो ये डायरेक्ट यहाँ पर डायबल एच भी लिख सकते हैं, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, पूरा खोल खोल के भी लिख सकते हैं, और इस तरीके से भी लिखा हुआ हो सकता है। तो चारों में से कैसे भी आया है आपको पहचान लेना है कि ये डायबल एच है। यदि ये डायबल एच है तो क्या करेंगे हम, रिडक्शन यहाँ पर करवा देंगे, समझ में, ठीक है। बोलो शिवम जी क्या बोल रहे हो तुम्हें? क्लास पता नहीं कमेंट सेक्शन में अलग ही सीन चलता रहता है। बोलो, सुनो, सेम चीज अब फटाफट सारे में डबल डबल एच, देखो यहाँ पे डबल एच लिख दिया, तो आपको क्या करना है, सी एन है, है ना, रिडक्शन कर दो C H O, C N reduce कर दो सी एच ओ, बाकी डबल बॉन्ड के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी। एस्टर है, रिड्यूस कर दो, इसकी क्या लगा दो सी एच ओ, तो इसकी आपने क्या लगा दिया सी एच ओ लगा दिया। अब यदि आप नोट डाउन करो, जैसे यहाँ पे मान लो आपके दो कार्बन होते, जैसे ऊपर वाला केस जो हमने लिया ये सेम तरीके से यदि इसके साथ भी कराते तो वही बन रहा होता। यहाँ पर देखो एक दो तीन चार पाँच छह, तो ये भी एक दो तीन चार पाँच छह, कार्बन के साथ छेड़छाड़ नहीं करोगे। यहाँ पर देखो ये नौ और एक दस और एक ग्यारह इतने होंगे, ये तो हटाओ इसको, है ना, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा सारा का सारा सेम है, समझ रहे। तो इस तरीके से डबल एच क्या कर रहा होता है, रिएक्शन कर रहा होता है। द नेक्स्ट आपका फ्रॉम हाइड्रोकार्बन, ठीक है, हाइड्रोकार्बन से हम आ, कैसे एल्डिहाइड यहाँ पर बना सकते हैं। अभी हम जो पढ़ रहे हैं वो क्या पढ़ रहे हैं बताओ, reduction of sorry preparation of aldehyde, ketone की नहीं देखना है, एल्डिहाइड की देखना है। तो इसमें पहली एक रिएक्शन आती है जिसको हम बोलते हैं इटार्ड रिएक्शन। क्या बोलते हैं, इटार्ड रिएक्शन, ठीक है। तो इटार्ड रिएक्शन में जो टोल्यून है, इसमें इतना याद रखो, इटार्ड रिएक्शन में इसको क्या बोलते हैं, टोलिन, बेंजीन पर जो आ रहा है सी एस सी ग्रुप है ना, टोलिन। तो आपके सामने ये कैसे आ रही होगी ये आपको पता होना चाहिए, ये लिखते जाओ। देखो जब आपको शॉर्ट नोट बनाए, क्योंकि नेम रिएक्शन नेम रिएक्शन भरी पड़ी है इस चैप्टर में। इटार्ड रिएक्शन, ठीक है, ये ई में एक दो तीन चार पाँच कितने सारे डंडे बना दिए मैंने। कुछ लोग तो बोलेंगे सर ये क्या कर दिया आपने ई के साथ। तो आप क्या लेते हो, टोलुइन लेते हो, ठीक है। बेंजीन के ऊपर यदि सी एच थ्री आ जाए तो इसको दुनिया किस नाम से जानती है, टोलुइन। तो आप भी किस नाम से जानोगे, टोलुइन। यदि आप इसका रिएक्शन कराते हो किसके साथ, C R O two C L two, ठीक है, फर्स्ट स्टेप में, सेकंड स्टेप में आप इसमें पानी डाल देते हो। तो बस डायरेक्ट याद रखो, इस सी एच थ्री की क्या जाएगा यहाँ पर, सी एच ओ जाएगा, क्या जाएगा, सी एच ओ जाएगा। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, इटार्ड रिएक्शन। क्या बोलते हैं, इटार्ड रिएक्शन। और ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये क्या आपका C R O two C L two, इसको हम बोलते हैं क्रोमाइल क्लोराइड। तो नाम भी इसका यूज किया जा सकता है, तो वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है ये, इसमें कोई डाउट। दूसरा क्या कि सेम चीज यदि आप टोलिन की रिएक्शन किसके साथ कराते हो, ये ए हो गया है ना, इटार्ड रिएक्शन है ये, एक मिनट, ये आपकी ए है इटार्ड रिएक्शन। एक दूसरी रिएक्शन भी देख लो यहाँ पर, अलग लिख लेता हूं इसको, है ना, क्या कि आपने टोल्यून लिया, NCERT में दी हुई है ये, हाँ जी सर, टोल्यून ले लिया, ठीक है। यदि इसकी रिएक्शन आप कराते हो किसके साथ, सी आर ओ थ्री और कोई एनहाइड्राइड ले लेते हो, सेकंड स्टेप में आप इसमें पानी देते हो, तो इसकी जगह क्या जाता है आपका, सी एच ओ आ जाता है, सी एच थ्री क्या जाता है आपका, सी एच ओ। तो सेम है दोनों में, बस रिएजेंट अलग अलग थे। टोल्यून से बेंजल Aldehyde बनना है, टोल्यून से बेंजल Aldehyde बनना है, ये आपकी इटार्ड रिएक्शन है, ठीक है, और इधर ये दूसरी रिएक्शन। ये बात जब समझ में आ गई तो भाई NCERT की तरफ चलो वापस। तो NCERT में भी वही रिएक्शन दी है, बट लंबी चौड़ी लग रही देखने में, तो इस सब पे ध्यान आपको ज्यादा नहीं देना है, ठीक है। टोल्यून था, जब क्रोमाइल क्लोराइड से रिएक्ट कराई सी एच टू है ना, देन हमने पानी डाला इसमें, तो हमको यहाँ पर क्या मिला, बेंजल Aldehyde मिल गया। अब जो बीच में प्रोडक्ट बन रहा है, यदि आप ध्यान से देखो इसमें पानी जब डालोगे है ना, तो क्या करोगे, इधर डबल बॉन्ड ओ और इधर आप एच टू ऐड कर देना, ठीक है, तो ये अलग भाग जाएगा यहाँ से और ये अलग से जनरेट हो जाएगा, तो उस तरीके से आप देख सकते हो, ठीक है। इटार्ड रिएक्शन बाकी ये इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बताई, इस तरीके से याद रखो, ज्यादा सिंपल रहेगा। और इसी तरीके से आपको सारी चीजें लिखनी है जब भी आप शॉर्ट नोट बना रहे होंगे तब, ठीक है। तो ये रिएक्शन मैं आपको बता चुका हूं कि यहाँ से बन रहा है। दूसरा रिएक्शन है बाई साइड चेन, क्या है बाई साइड चेन, यानी कि by side chain chlorination followed by hydrolysis. अब क्लोरिनेशन क्या होता है, क्लोरिनेशन मैंने आपको इससे पहले वाले चैप्टर में अल्कोहल उसमें भी बताए थे, हेलो अल्केन में क्या बताए थे, बोलो याद है कुछ? क्लोरिनेशन, मोनोक्लोरिनेटेड प्रोडक्ट, देख रहा हूं मोनोक्लोरिनेटेड प्रोडक्ट निकालना सिखाए थे, हाँ या ना? तो वैसे ही यदि आप इसमें ध्यान से देखो सी एस थ्री है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है, यदि आप इसकी reaction C L two H new के साथ कराते हो, ठीक है, तो यहाँ पर क्या क्या हो सकता है, क्या क्या प्रोडक्ट बन सकते हैं। ये आपका बेंजीन था, बेंजीन पर सी एस सी लगा, क्या होगा, टोल्यून होगा, इसके साथ रिएक्शन कराओगे तो C H two C L आ जाएगा, फिर से करा दोगे तो एक और हाइड्रोजन हटके क्या आ जाएगा बताओ, देन क्या आ जाएगा, ये जब तक हाइड्रोजन रहेगा तब तक रिएक्शन रहेगा, सी एच सी एल टू आ जाएगा, सी एल और सी एल आ जाएगा, देन और कराओगे तो एक और सी एल आ जाएगा। बट हमको बेंजल Aldehyde बनाना है तो इसको हम यहीं रोक देते हैं, ये क्या बेंजल क्लोराइड। देन ये सुनो, अब इसमें क्या करो, आप पानी डाल दो, क्या कर दो, पानी। तो जब आप पानी डालते हो तो एच सी एल यहाँ से एच प्लस और इधर क्या जाएगा आपका ओ एच आ जाएगा, इधर क्या जाएगा आपका ओ एच आ जाएगा। तो देखो ये कुछ इस तरीके से होता है, यहाँ पर आपका ये बेंजीन है, ये सी एच है, इधर आपका ओ एच और इधर आपका ओ एच। अब एक ही कार्बन पर ओ एच क्या है, अनस्टेबल होता है, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप पानी निकाल सकते हो, देन क्या जाएगा आपका सी एच। तो याद करने का तरीका बता रहा हूं मैं, ठीक है, एज इट इज ऐसा नहीं है, बस आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर दो सी एल आ रहे, ओ एच ओ एच लग गया, तो एक ही कार्बन पर दो एच अनस्टेबल होते हैं, ठीक है। पानी निकालो तुमको क्या मिल गया, बेंजल Aldehyde मिल गया। तो क्लोरिनेशन से भी आप बना सकते हो। हाँ, ये बात आपको समझ में आ गई। पर एक रिएक्शन और है, गटरमैन कोच रिएक्शन, नाम गटरमैन, ठीक है, भांति भांति के नाम। ये क्या आपकी बेंजीन है, तो जब बेंजीन की रिएक्शन सी ओ एच सी एल के साथ कराते हो, सी ओ एच सी एल, और दूसरा क्या ले रहे हो यहाँ पर, anhydrous AlCl3 in presence of anhydrous AlCl3 या फिर कॉपर क्लोराइड भी ले सकते हो, एल्यूमिनियम क्लोराइड ले लो या फिर कॉपर क्लोराइड ले लो, ठीक है। तो हमको क्या मिल जाता है, बेंजल एल्डिहाइड मिल जाता है। तो कभी कन्वर्जन में ऐसा कोई केस हो जहाँ पर आपके सामने बेंजीन हो और आपको कन्वर्ट करके बेंजल एल्डिहाइड बनाना है, तब आपको किसको याद कर लेना है, गटरमैन जी को याद कर लेना। गटरमैन कोच आएँगे और आपकी हेल्प करके चले जाएँगे। तो गटरमैन कोच रिएक्शन क्या होती है बताओ? जब आप बेंजीन की रिएक्शन COHCl के साथ कराते हो in presence of anhydrous aluminium chloride या फिर कॉपर क्लोराइड के साथ, तो हमको बेंजल एल्डिहाइड मिल जाता है। इसी को हम क्या बोलते हैं, गटरमैन कोच रिएक्शन। board में आए तब भी ऐसे लिख देना है ना, अंग्रेजी में लिखना वर्क वहां पर, यदि मीडियम हिंदी है तो हिंदी में लिखना। समझ आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या कर रहे होते हो, बोलो, एल्डिहाइड बना रहे होते हो। अब है कि भाई साहब जो कीटोन है, अब कीटोन को हम कैसे बनाए, तो अब हम क्या देखेंगे, प्रिपरेशन ऑफ कीटोन देख रहे होंगे। यहां तक किसी को कोई डाउट है तो बता दो, ट्रिक टू बता दो, इसको याद करने की जो जो चीजें हैं बताई जा सकती हैं, फिजिबल है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे ओजोनोलाइसिस में कैसे प्रोडक्ट निकालना है, अल्कोहल वाले केसेस हो गए, है ना, ठीक है। ये नाम कैसा, ट्रैक्टर डील्स, मतलब ट्रैक्टर की डीलिंग चल रही है, नाम रख लिया ट्रैक्टर डील्स। फिर कह रहा है hello sir, save my name, reply sir. क्या पूछा है? यदि किसी का कोई छूट गया तो दोबारा पूछ सकते हो, है ना, यदि किसी को डाउट छूट गया तो दोबारा पूछ सकते हो। Sir I am solving resonance modules, is it goods? भाई रेजोनेंस के मॉड्यूल सॉल्व करके ही मैं आईआईटी में पहुंचा हूँ, अच्छे हैं वो, है ना, कोई दिक्कत नहीं उसमें, पूरा बिलीव कर सकते हो। आजकल मार्केट में कुछ नई नई कोचिंग्स आई हुई हैं, तो ध्यान रखना, वेल स्टेबल चीज़ें जो मतलब चली आ रही हैं इतने समय से, तो उनके कंटेंट में कमी नहीं है। जे एडवांस की बात कर रहा हूँ। निखिल मिश्रा पूछ रहा सर sample paper कौन सा ले, इसका जवाब देते देते मैं थक गया। निखिल जी देखो, ये मैं टेबल पर रखे हुआ हूँ, ऐसी एक बुक मार्केट में पाई जाती है जहां पर क्या लिखा है, 36 sample paper, question paper, CBSE class twelfth, science stream PCB, है ना। किसकी है ये, ओसवाल की है, ओसवाल डॉट आई ओ। इसके अंदर क्यूआर कोड भी दिया हुआ है, तो जब आप उस क्यूआर कोड को स्कैन करोगे तो टेस्ट फ्री में दे पाओगे। सबसे अच्छी खासियत मैं बता रहा हूँ, तो एनालिसिस फ्री में करोगे और आपको पता चल जाएगा, मतलब एवेल्यूएशन करके वो दे रहे होंगे कि आप कितने गड्ढे में हो, ठीक है। तो लिंक मैं डाल दूंगा इसकी, नए मतलब जो भी सैंपल पेपर है उसके सॉल्यूशन वगैरह भी यहाँ पे दे रखे हैं, CBSE ने जो लॉन्च किया नए नए सिलेबस के बेसिस पे है ये, ठीक है। चलो शुरू करना आप। ये क्या है, प्लीज कमांड द टॉपिक, मतलब क्या कहना चाहते हो आप, एमबीबीएस एक लक्ष्य। चलो आओ आओ आओ, अब फटाफट आओ। तो अभी हम देखते हैं प्रिपरेशन ऑफ कीटोन। तो पहला जो रिएक्शन है, ठीक है, इसका ये बहुत कम मतलब आ रही होती है, बट फिर भी पता होना चाहिए क्या, from acyl chloride, acyl chloride से आप कैसे बना रहे होगे। एक बात पता है कि ये आपका क्या ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जब कैडमियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट करता है ना, तो इस तरीके से आर टू सी टी बना, जैसे मैं इसको बना ही देता हूँ, क्या सीन है इसका। आपने क्या लिया यहाँ पर, आर एम जी सी एल ले लो, सपोज सी एल एक, एक और सिंपल कर देता हूँ मैं इसको, ठीक है। मैं ना यहाँ पर एक रिएक्शन ले लेता हूँ, जैसे मैंने लिया C S three M G C L, ठीक है। इसकी रिएक्शन आप कैडमियम, अच्छा सी एल तो ऑलरेडी वहां पर है, सी एल है तो बात कैसे बनेगी, रुको रुको रुको, जिससे कंफ्यूजन ना हो। यहाँ पर बी आर ले लो, यहाँ पर C D C L two ले लो, ठीक है। अब आगे क्या करना है, इधर क्या जाएगा आपका सी एस थ्री कैडमियम के साथ कौन जाएगा, दो है ना इसका वैलेंसी, तो कैडमियम आर टू यानी कि आपका उधर सी एस थ्री है तो ये दो बार आ जाएगा और कैडमियम। देन इधर क्या बचा आपका, मैग्नीशियम है, ठीक है, एम जी बी आर, और एक क्या था इधर सी एल चला गया उधर, M G B R C L, ठीक है। तो ये उतना इंपॉर्टेंट स्टेप नहीं था, बट ये जो है वो इंपॉर्टेंट है। तो जब भी आपको इस तरीके से एसाइल क्लोराइड मिले, जैसे मैंने कह दिया कि मान लो C S three C H two C double bond O C L, ये क्या है, एसाइल क्लोराइड है, और इसकी रिएक्शन आपको करानी पड़ रही है इसके साथ, है ना, तो ये क्या आपका C S three whole twice C D, तो आप क्या बना दोगे बताओ, ये जो ग्रुप है वो आपको यहाँ पर लगा देना है, दैट्स इट, ठीक है। तो सी एल को भगा दो, लगा दो इसको, तो C S three C H two C double bond O C S three, ये प्रोडक्ट आपका बन रहा होगा, और यहाँ पर जो सी एल है वो वापस उसके साथ बन जाएगा, तो कैडमियम क्लोराइड यहाँ पर बचा, समझ रहे हो, ठीक है। चलो तो अब मैं रिपीट करता हूँ इसको, एग्जैक्टली क्या हुआ है।
आपने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट लिया और इसकी रिएक्शन आपने कैडमियम क्लोराइड के साथ कराई, ठीक है, तो यहाँ पर हमको क्या मिल जाता है, डाई अल्काइल कैडमियम मिल जाता है। और ये जो डाई अल्काइल कैडमियम है, यदि इसकी रिएक्शन आप असाइल क्लोराइड के साथ कराते हो, किसके साथ कराते हो, असाइल क्लोराइड के साथ, तो कैडमियम तो Cl को लेके भाग जाएगा और ये जो आर ग्रुप है वो वहां पर अटैच हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, इस तरीके से हमको कीटोन मिल रहा होगा। तो इस तरीके से हम कीटोन की प्रिपरेशन कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपका फ्रॉम नाइट्राइल, नाइट्राइल से भी हम कीटोन बना सकते हैं। किससे बना सकते हैं, नाइट्राइल, नाइट्राइल से, ठीक है। ये क्या कहना, डर लग रहा है अब तो, किस चीज से डर लग रहा है भाई? जिंदगी में डर होना बहुत जरूरी है। क्या बात कर रहे हो, हाँ जी, तो उसको नेगेटिव मत लिया करो फियर को। सुनो, जैसे आप क्या करते हो, नाइट्राइल से कीटोन बनाना चाहते हो तो आप इसकी रिएक्शन ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ कराओ, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे मैं इसको पूरा का पूरा नहीं लिख रहा हूँ, चलो लिख ही देता हूँ। ये आपका सी टू एच फाइव है, इधर आपका सी फॉन्ट कुछ ज्यादा ही बड़ा हो गया, ट्रिपल बॉन्ड एन, ये क्या है आपका नाइट्राइल है। जब आप इसकी रिएक्शन इसके साथ करा रहे हो C six H five M G B R के साथ, तो यहाँ पर आपका फिनाइल अटैक करता है। तो इधर क्या आ जाएगा आपका पॉजिटिव चार्ज, है ना, सुनना, तो ये बेसिकली, अच्छा इधर निगेटिव अटैक कर रहा है तो इधर आपका निगेटिव आएगा, ओके उल्टा कर दिया मैंने। तो इधर क्या है C two H five then C, इधर आपका पी एच आ गया, इधर आपका double bond N plus, then इधर क्या जाएगा एम जी बी आर इसको बैलेंस कर रहा होगा, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई। फिर उसके बाद आप क्या कर देते हो, उसके बाद क्या कर देते हो, आप इसमें पानी डाल देते हो। क्या डाल देते हो, पानी डाल देते हो। तो जब आप इसमें पानी डालते हो, ठीक है, जब आप इसमें पानी डालते हो तो एक चीज पानी में क्या है, डबल बॉन्ड ओ है, वो आप इधर ले आओ और एच टू उधर ऐड कर दो, ठीक है। तो जब आप ऐसा करोगे तो ये डबल बॉन्ड ओ यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि सी टू एच फाइव जो था, देन आपका सी है ना, डबल बॉन्ड पी एच, ये P H, C double bond O, yes no, मैं क्या बोल रहा हूँ, सी टू एच फाइव देखो ध्यान से सेम है, सी पी एच और ये क्या सी डबल बॉन्ड ओ, तो ये प्रोडक्ट बन गया। और यहाँ पे एच टू किसके साथ भाग जाएगा आपका, नाइट्रोजन के, उसके साथ तो आपको कुछ लेना देना करना ही नहीं है, ठीक है, बाय प्रोडक्ट है वो। तो कीटोन कैसे बना वो आपको समझ में आ रहा होगा, सिंपल है। फिर उसके बाद आपका कि जो बेंजीन है, सब्स्टिट्यूट बेंजीन, उससे हम कैसे बनाएंगे, एक तो बड़ा सिंपल है, इसको हम बोलते हैं फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन रिएक्शन। एक होती है फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन रिएक्शन, दोनों मंत्र सुन लेना ध्यान से। क्या ये जो ग्रुप है, जैसे मैंने एक एग्जांपल लिया, ये क्या आपकी बेंजीन है, हाँ जी सर ये बेंजीन है, दिखाई दे रही है। और यदि मैं यहां पर कोई ग्रुप ले लूं C S three, C double bond O और सी एल, हाँ ये भी दिख रहा है। अब आपको ये पता है कि ऑक्सीजन खींचता है तो यहाँ पर डेल निगेटिव आता है, यहाँ पर डेल पॉजिटिव आता है, और बेंजीन के पास भर भर के इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, जहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है वहां पर क्या हुआ, ये इलेक्ट्रोफाइल है, आया ना, तो ये इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पर अटैक कर रहा होता है, या सुन, तो यहाँ पर आ जाता है, Cl वहां से बाहर निकल जाता है। तो यहाँ से जो प्रोडक्ट बनता है वो कुछ इस तरीके से बन रहा होता है। यहाँ पर क्या है आपका सी डबल बॉन्ड ओ और ये क्या है आपका सी एस थ्री, या सुनो, तो हमने क्या कर लिया यहाँ पर कीटोन बना लिया, सिंपल है ये, ठीक है।
तो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन क्या होती है बेसिकली, जरूरी नहीं है कि असाइल ग्रुप या यहाँ पर पीएच भी हो सकता है, है ना, पीएच भी ले सकते हो। ये नॉर्मली यदि आप इसकी रिएक्शन आरसीएल के साथ कराओ तो क्या रिएक्शन हो जाएगी, हाँ तो इसकी जगह क्या जाएगा आपका टोलिन मिल जाएगा, बेंजीन की जगह क्या जाएगा बताओ, बेंजीन पर क्या जाएगा सी एच थ्री, ये आर ग्रुप अटैक कर देगा, यहाँ पर आर ही लिख दो, क्या कर देगा ये आर ग्रुप अटैक कर देगा, क्या सुनो। तो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन में एक बात याद रखो, यहाँ पर अल्काइल हो सकता है या फिर असाइल कोई भी हो सकता है, जैसे यहाँ पर असाइल है तो इसको असाइलेशन बोल देते हैं, अल्काइल ग्रुप होता है ये वाला तो इसको फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन रिएक्शन बोल देते हैं। एनहाइड्रस AlCl3 यहाँ पर लेते हैं, in presence of anhydrous AlCl3, ये जो होता है ये क्या होता है आपका लुईस एसिड। क्या सर AlCl3 ले सकते हैं सिर्फ? नहीं, बहुत सारे लुईस एसिड है आ सकते हैं यहाँ पर, जैसे FeCl3 ले लो, ठीक है, लुईस एसिड पता है जो लोन पेयर एक्सेप्ट करते हैं। तो क्या आप बेंजीन से बना पा रहे हो? हाँ जी, बेंजीन से हम कीटोन बना पा रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर प्रिपरेशन किसकी, कीटोन की खत्म होती है। अब आते हैं कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज। क्या आते हैं? फिजिकल प्रॉपर्टीज। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज में यही वही सब बात करेंगे, बॉइलिंग पॉइंट वगैरह की। तो जैसे यदि आप यहाँ पर देख रहे हो ये बॉइलिंग पॉइंट दिए हुए हैं, इनका जो मोलर मास लगभग लगभग बराबर है। इसको मैं वैसे तो कई बार बता चुका हूँ, ठीक है, बार बार एक ही चीज पढ़ाने का मन होता नहीं है, हर चैप्टर में आता है वैसे। तो बॉइलिंग पॉइंट यदि आप देखो, ये जो मिथॉक्सी इथेन है तो ये तो आपका ईथर है, ये नॉर्मल अल्केन है, ये आपका एल्डिहाइड है, ये आपका एसीटोन है। सुनना ये इंपॉर्टेंट है, ये आपका एल्डिहाइड है, ये आपका कीटोन है, ये आपका अल्कोहल है, ये आपका नॉर्मल है, नॉर्मल अल्केन है, नॉर्मल क्या अल्केन लिख देता हूँ, ठीक है। अब आप यदि ध्यान से देख रहे हो तो ये जो अल्कोहल है इसमें क्या होता है, intermolecular hydrogen bonding, H bonding होती है इंटरमोलिकुलर। तो इन सब में सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट किसका नजर आ रहा है आपको? इसका। किसका नजर आ रहा है? अल्कोहल। फिर देन आपका यहां पर क्या है, ये, अ, कीटोन है और ये क्या आपका एल्डिहाइड है। ये दोनों क्या होते हैं? पोलर होते हैं। यस नो, क्या होते हैं? पोलर होते हैं, ठीक है। तो पोलर होने की वजह से इनका बॉइलिंग पॉइंट ईथर और आपका जो अल्केन है उससे ज्यादा आ रहा है, ये आप देख पा रहे होंगे। फिर उसके बाद जो ईथर है इसका बॉइलिंग पॉइंट नॉर्मल से ज्यादा होता है, क्योंकि ईथर भी थोड़ा सा पोलर हो जाता है और ये पोलर नहीं होता है, इसमें वीक वैन डर वाल्स फोर्सेस होते हैं, ठीक है। ये डायपोल डायपोल इंड्यूस कर देते हैं, पोलर डायपोल, ठीक है। समझ आ गया अभी? बोलो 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 जल्दी बोलो, कुछ तो बोलो। यस और नो, क्लियर है? चमक रहा है कि नहीं चमक रहा है? ठीक है, तो ये बॉइलिंग पॉइंट इस तरीके से निकाल सकते हो। तो वो प्रॉपर रीजन यहाँ पर इन्होंने दे रखा है। दूसरी सॉल्युबिलिटी की बात कर रहे होते हैं, तो सॉल्युबिलिटी में भी क्या है, वैसा ही सीन है, है ना। जैसे आपको पता है कि जो आपका एल्डिहाइड है यानी कि जैसे कीटोन है, ठीक है, तो ये क्या पानी में सॉल्युबल हो जाते हैं, बट कौन से, मीथेनल हो गया, है ना, इथेनल हो गया, प्रोपेनल हो गया, ये पानी के साथ मिसिबल होते हैं। बट वहीं यदि आप ऑक्टेनॉन ले लो तो वो नहीं होता है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि यदि आप इस तरीके से कोई carbon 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 लेते जा रहे हो, यहाँ पर ये है, तो ये जो आपका हाइड्रोफोबिक पार्ट है ये बड़ा होता जा रहा है, यानी कि इसको पानी से मोहब्बत नहीं है, हाइड्रोफोबिक। ये क्या hydrophilic, lyophilic, lyophobic surface chemistry में आपने पढ़ रखा होगा। इसको पानी से मोहब्बत है, ये पोलर है, तो ये चुटकू सा पार्ट हो गया, और ये इतना पूंछ इसकी लंबी सी, तो ये पानी में घुलना पसंद नहीं करता है। जैसे जैसे आप मीथेन से इथेन, इथेन से प्रोपेन, प्रोपेन से ब्यूटेन, पेंटेन, हेक्सेन, हेप्टेन तक जाते जाओगे, है ना, एल्डिहाइड और कीटोन की बात कर रहा हूं, सॉल्युबिलिटी आपकी कम होती जाएगी, क्योंकि इसकी पूंछ बड़ी होती जा रही है, जो हाइड्रोफोबिक पार्ट है वो बड़ा होता जा रहा है। तो सॉल्युबिलिटी किसकी, Ketones की और एल्डिहाइड की डिक्रीज हो रही होती है जैसे जैसे अल्काइल चेन की लंबाई बढ़ रही होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो Aldehydes और कीटोन है लगभग लगभग ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में तो ये सॉल्युबल होते हैं, जैसे बेंजीन है, इथेन है ना, मीथेन, इसमें हो रहे होते हैं। That's it, इतना आपको पता होना चाहिए इसके बारे में, ये सॉल्युबिलिटी इसकी होगी। अच्छा, एक क्वेश्चन भी दिया हुआ है, तो क्यों ना इस क्वेश्चन को आप ही सॉल्व कर लो, है ना। मैं इसका आंसर यदि हाइड कर सकूं तो अच्छा होगा, नहीं होगा। डिन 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 डिन। ठीक है, आंसर मैंने हाइड कर दिया, बताओ फटाफट, इसको ऑर्डर में अरेंज करो जरा, चीटिंग मत करना। नहीं सर, हम चीटिंग तो करते ही नहीं है। तो आपको मैं नंबर दे देता हूं, इसका फर्स्ट नंबर है, सर नंबर बहुत ज्यादा बड़ा होगा, ट्राई करो, ट्राई करो, जल्दी करो। ये नंबर वन पे है, ये नंबर टू है इसका, ये नंबर थ्री है, ये नंबर फोर है, ठीक है। आपको इनको अरेंज करना है बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर में, NCERT का है, बताओ जल्दी क्या होगा, ठीक है। Tomorrow is my exam of chem, ये क्या solve sir, my question is what is your girlfriend name. ठीक है, नेटवर्क चला गया क्या? गर्लफ्रेंड का नाम तो तब होगा ना जब गर्लफ्रेंड होगी, क्यों फालतू की चीजें पढ़ते रहो, फालतू के क्वेश्चन ढूंढ के लाओ, करो इसको जल्दी सॉल्व। गजब गजब खेल हो गए। कौन से एग्जाम आएगा वैसे ये क्वेश्चन? आंसर बताया किसी ने? हर्षद बोल रहे हैं four three one two, increasing decreasing भी बता दो। अच्छा इंक्रीजिंग बता रहे हो क्या ये आप? ठीक है, बाकी लोग ट्राई कर रहे हैं? यस और नो बोलो।
ये कह रहे हैं केमिस्ट्री में आ सकता है, ये केमिस्ट्री ही है जो चल रही है। नहीं नहीं नहीं, board वाले इतना थोड़े ना पूछते हैं, क्योंकि वो वेरिएशन है, उसका कोई एक आंसर थोड़े ना होगा। अब बताओ सब स्टूडेंट हैं, है ना, उनके अलग अलग नाम होंगे उनके क्रश के, board वाला पूछ ले तो क्या किसको सही मानेगा बताओ। कभी कभी तो कंपटीशन चल रहा होता है नहीं स्कूल में, एक के पीछे तीन तीन भाग रहे होते हैं। चलो देखो, पहला तो ये आपको दर्शन कर रहा है, देखो सबके मास लगभग बराबर है, ठीक है, दे रखा है इन्होंने बहत्तर से चौहत्तर का रेंज है, तो आप कैलकुलेट करोगे उसको मास तो सबके बराबर आ रहे हैं, क्योंकि वैसे तो डायरेक्टली मास पे डिपेंड कर रहा होता है क्या बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। मास यदि लगभग बराबर है तो दूसरी चीज देखते हैं। ये आपका एल्डिहाइड है, ये आपका अल्कोहल है, ये आपका ईथर है और ये आपका नॉर्मल है। तो भाई साहब ये तो पोलर नहीं है, तो सबसे कम तो आपका फोर्थ वाला हो गया, ठीक है। और ये जो अल्कोहल है इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, तो सबसे ज्यादा सेकंड वाला हो गया। अब आप कंपैरिजन कर लो फर्स्ट और थर्ड में, ये ईथर है, ये एल्डिहाइड है, ये ज्यादा पोलर होता है, ये कम होता है, तो ईथर का कम आ जाता है और एल्डिहाइड का ज्यादा आ जाता है। ये किसका आ गया, बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर निकल के आ गया। क्लियर है, यस और no? Mahakal Yadav good evening sir, please मेरा नाम ले लीजिए। हाँ जी ले लिया। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट। अब यहां से सही दिमाग लगने वाली चीजें शुरू हो रही हैं। क्या बात कर रहे हो? हाँ जी ठीक है। और ये पता नहीं मोबाइल मेरे को बोल रहा है your bed time इतनी जल्दी कहाँ से हो गया। सुनना ध्यान से, केमिकल रिएक्शन है। जो स्टूडेंट जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है, फर्स्ट टाइम इसको देख रहे हैं, वो थोड़ा सा ध्यान से इसको समझने की कोशिश करें किस टाइप से क्या रिएक्शन हो रही है। मैं एक बार इसको फिर से रिपीट कर देता हूं कहां पर क्या सीन है, ठीक है। सुनना ध्यान से, मैं इधर ही ले लेता हूं, थोड़े से साइड में इसको कोपचे में ले जाएं अपन। ओके, अब सुनो ध्यान से, होता क्या है, कैसे क्या रिएक्शन होंगे। पहले तो आपको organic chemistry के दो प्राणी जिनके बारे में सही से पता होना चाहिए। यार एक काम करते हैं ना, इसको ब्लैक स्लाइड पे ले लेते हैं, वो ज्यादा बेटर रहेगा, नहीं? ओके, तो मैं क्या करता हूं, एक एग्जांपल ले लेता हूं आपके लिए। जैसे मैंने लिया C H three C double bond O C H three. इसी एग्जांपल से आपको बहुत सारी चीजें समझनी होंगी, ठीक है। जैसा कि आपको पता है कि organic chemistry में दो चीजें, एक होती है आपकी इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है, और एक होता है आपका न्यूक्लियोफाइल। इसको अपन क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोफाइल। तो इसके बारे में मैंने अभी अभी आपको बताया था, जो इलेक्ट्रोफाइल है इस पर क्या है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत कम होती है, यानी कि भिखारी है, इलेक्ट्रॉन लवर है ये, जहां पर भी इसको इलेक्ट्रॉन दिखाई दिए वहां पर ही अटैक कर देगा। इलेक्ट्रॉन देखते ही इसके मुंह में पानी आ जाता है, ठीक है। वहीं यदि मैं न्यूक्लियर न्यूक्लियस की बात करूं तो ये क्या इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट है। इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट। और यदि मैं न्यूक्लियोफाइल की बात करूं तो ये इलेक्ट्रॉन रिच है। यदि ये इलेक्ट्रॉन रिच है तो अमीर है, भर भर के इलेक्ट्रॉन है, तो ऐसे दान बांटते फिरता है इलेक्ट्रॉन को, है ना। तो जहां पर भी इसको पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी दिखाई देगी तो बोल सकते हैं पॉजिटिव लवर, या सुनो मोहब्बत किससे है, पॉजिटिव से। तो जैसे ही पॉजिटिव दिखाई दिया अट्रैक्ट हो जाएगा। आपको होता है पॉजिटिव नेगेटिव की तरफ होता है और नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ होता है, ठीक है। ये इलेक्ट्रोफाइल के एग्जांपल्स और न्यूक्लियोफाइल के एग्जांपल्स ये तो हम कई बार बातचीत कर चुके हैं, तो इसको एक बार थोड़ा सा और रिपीट कर रहा हूं। अब सुनना, अब जैसा कि आपको ये पता है, नहीं पता है तो अब पता चल गया होगा कि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन से ज्यादा होती है, तो ऑक्सीजन अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचता है, तो यहाँ पर डेल नेगेटिव आ जाता है, यहाँ पर डेल पॉजिटिव आ जाता है। अब इस कार्बन पर अटैक कौन करेगा, इस कार्बन पर अटैक कौन करेगा, इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा या फिर न्यूक्लियोफाइल? ऑफ कोर्स न्यूक्लियोफाइल इस कार्बन पर अटैक कर रहा होगा क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है। तो न्यूक्लियोफाइल के साथ इसकी रिएक्शन होती है, तो ये जो न्यूक्लियोफाइल है ये इस कार्बन पर अटैक कर देता है। जब ये इस कार्बन पर अटैक करता है तो ध्यान से देखो, यहां से आया फटाक से इसने अटैक किया तो ये कुछ इस तरीके से बन रहा होता है C H three C C H three, और यहां पर आपके न्यूक्लियोफाइल भैया आ गए। जैसे ही न्यूक्लियोफाइल यहां पर अटैक करता है डबल वन ऊपर की तरफ शिफ्ट होता है, क्या होता है, ऊपर की तरफ शिफ्ट होता है, तो यहां पर क्या जाता है आपका ओ माइनस, क्या जाता है ओ माइनस। फिर नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करते हो, इसको H plus दे देते हो, है ना। तो H plus लेके खुश हो जाता है और ये वाला कंपाउंड बना लेता है O H C H three, और क्या गया आपका यहां पर एन यू, न्यूक्लियोफाइल। अब न्यूक्लियोफाइल तो कुछ भी हो सकता है, है ना, कई बार पढ़ रखे हैं कि नहीं पढ़ रखे हैं, पढ़ रखे होंगे आपने भी, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब यदि एक बार फिर से ध्यान से इसमें कुछ चीजों की कुछ चीजें देखो तो हो क्या रहा है दरअसल, जैसा कि मैंने कहा था कि ये जो ग्रुप होता है सी डबल बॉन्ड ओ है ना, ये क्या होता है आपका प्लेनर होता है। इसका हाइब्रिडाइजेशन कितना है एस पी टू, क्या एस पी टू। तो न्यूक्लियोफाइल कहीं से भी अटैक कर सकता है, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि अगेन ये जो मान लो, ठीक है, ये बुक है, यहाँ पर आपका सी डबल बॉन्ड इधर है और इधर जो भी है आर आर ग्रुप है, तो एक प्लेन में है, तो न्यूक्लियोफाइल ऊपर से भी अटैक कर सकता है, न्यूक्लियोफाइल नीचे से भी अटैक कर सकता है, प्लेनर है ये, यस और नो? हाँ। तो जब दोनों साइड से अटैक कर रहा होता है तो शुरुआत में ये प्लेनर होता है, उसके बाद ये इसका जो हाइब्रिडाइजेशन है क्या हो जाता है आपका, टेट्राहेड्रल हो जाता है, टेट्राहेड्रल हो जाता है। अभी ये प्लेनर नहीं बचा, ये क्या है, एस पी थ्री है। तो इसके बारे में थोड़ी सी बातचीत इन्होंने किसमें कर रखी है, NCERT में बढ़िया थ्री डी डायग्राम बना रहा है। अब इसको समझने की NCERT से समझने की कोशिश करते हैं, मैंने बताया वही है। जैसे ये सी डबल बॉन्ड ओ है, यहाँ पर कोई दो ग्रुप और लगे हुए हैं, तो ये क्या एस पी टू इसका हाइब्रिडाइजेशन है। यदि हाइब्रिडाइजेशन इसका एस पी टू है, है ना, तो ये क्या प्लेनर है। यदि ये प्लेनर है, ठीक है, तो जो न्यूक्लियोफाइल है वो ऊपर से भी अटैक कर सकता है, नीचे से भी कर सकता है। मान लो इसने ऊपर से अटैक कर दिया न्यूक्लियोफाइल ने यहाँ से, क्योंकि इस पर डेल पॉजिटिव आ रहा है, इस पर डेल नेगेटिव है, तो ये कुछ इस तरीके से बनना होगा। अब ये प्लेन से बाहर चला गया, टेट्राहेड्रल इंटरमीडिएट बना, ठीक है। फिर उसके बाद हम क्या करते हैं, इसको H plus दे देते हैं, क्योंकि O नेगेटिव है ये, है ना। ये जैसे ही आप यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल का अटैक कराओगे तो डबल बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, तो O नेगेटिव था तो उसको H plus देना पड़ा, तो हमारा फाइनल प्रोडक्ट ये हो गया, फाइनल प्रोडक्ट हमें ये मिल गया। ये बात हमारी समझ में आ गई। अब इसमें दो स्टेप हैं, एक स्टेप वन और एक स्टेप टू। स्टेप वन में क्या हो रहा है, न्यूक्लियोफाइल यहाँ पर अटैक कर रहा है और ये जो बॉन्ड है वो ब्रेक हो रहा है। तो ये जो फर्स्ट स्टेप है वो क्या होता है आपका, स्लो। सेकंड स्टेप में बॉन्ड बन रहा है, H plus जा रहा है, किसकी तरफ जा रहा है, H plus न्यूक्लियस पे, O माइनस पे, ठीक है। तो यहाँ पर फटाक से बन जाता है। तो ये सेकंड स्टेप आपका क्या होता है, फास्ट एडिशन प्रोडक्ट। अब इसकी ढेर सारी रिएक्शंस होंगी, वो आप देख सकते हो। तो यहाँ पर जो मैकेनिज्म है वो मैंने आपने समझा दी है। तो पहली जो रिएक्शन हम पढ़ने वाले हैं न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। न्यूक्लियोफिलिक मतलब न्यूक्लियोफाइल ने अटैक किया, दैट्स वाई हमने इसको क्या बोला, न्यूक्लियोफिलिक। एडिशन हो रहा है, लात मार के किसी को भगा नहीं रहा है, भगाता तो सब्स्टिट्यूशन बोलते थे, जैसे हमने अल्कोहल वाले चैप्टर में देखा था, है ना, हेलो अल्केन में देखा था। तो एडिशन हो रहा है तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन नॉर्मली ये हो गई। मैकेनिज्म मैंने आपको बता दिया, सिंपल सी बात है। न्यूक्लियोफाइल कहां पर अटैक कर देता है, इलेक्ट्रोफिलिक कार्बन पर, यानी कि जिस पर पॉजिटिव डेंसिटी है वहां पर न्यूक्लियोफाइल अटैक कर देता है। ये पोलर ग्रुप हो रहा होता है, हाँ या ना। परपेंडिकुलर अटैक करता है, परपेंडिकुलर डायरेक्शन होती है, ठीक है। इसका हाइब्रिडेशन पहले sp2 होता था, बाद में sp2 से sp3 हो जाता है। इंटरमीडिएट जो बनता है वो क्या बनता है, टेट्राहेड्रल बन रहा होता है, यस और नो। फिर उसके बाद हम इसको क्या दे देते हैं, H plus दे देते हैं, देन हमारा फाइनल प्रोडक्ट यहाँ पर बन जाता है। तो ये सब इन्होंने यहाँ पर समझाया है। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी, मैकेनिज्म में कोई डाउट नहीं होगा। दो बार समझा चुका, एक बार लिखकर समझा दिया है और एक और जो NCERT में दिया हुआ है वो मैंने आपको समझा दिया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर रिएक्टिविटी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है रिएक्टिविटी। बस एक लाइन है जो मैं यहाँ पर लिख रहा हूं, JEE mains, NEET, JEE advance, reactivity के सारे क्वेश्चन आप इससे बना ले जाओगे। क्या बात कर रहे हो रिएक्टिविटी वाले। तो रिएक्टिविटी क्या होती है आपकी, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, हिंड्रेंस के। किसके, हिंड्रेंस। तो ऐसा कुछ कुछ याद आ रहा है आपको, एस एन टू वाले केसेस में देखा था, इसको नोट करके लिख लो। जो रिएक्टिविटी है इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, हिंड्रेंस के। हिंड्रेंस बोले तो भीड़ भाड़, एक तरीके से समझो बड़े बड़े ग्रुप यदि बढ़ते जा रहे हैं तो हिंड्रेंस बढ़ती जाएगी, और हिंड्रेंस यदि बढ़ रही है तो रिएक्टिविटी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। जैसे कुछ एग्जाम्पल यदि यहाँ पर दिया हो तो Aldehydes और कीटोन में ही कंपैरिजन कर लेते हैं कि एल्डिहाइड और कीटोन में कौन ज्यादा रिएक्टिव है, एल्डिहाइड और कीटोन में कौन ज्यादा रिएक्टिव है, ठीक है। तो आपको बताना है, जैसा कि मैंने बताया कि हिंड्रेंस पर डिपेंड कर रही होती है रिएक्टिविटी। अब आपके पास पहला क्वेश्चन है कि आपके पास इस तरीके से दो ग्रुप हैं, एक ये वाला ग्रुप है और दूसरा ये वाला ग्रुप है, C S three C double bond O C S three. इन दोनों में मैं पूछ रहा हूं कि रिएक्टिविटी किसकी ज्यादा होगी, तो बता दो फटाफट, ठीक है। मैं एक और क्वेश्चन ले लेता हूं जहां पर मैं C S three C double bond O H ले लेता हूं और एक और ले लेता हूं इसकी जगह C S three C double bond O C two H five, ये ग्रुप ले लेता हूं। तो बताते हैं फर्स्ट और सेकंड रिएक्टिविटी किसकी ज्यादा, सेकंड और फर्स्ट और सेकंड किसकी ज्यादा है। तीसरा और एग्जांपल ले लेता हूं, मन नहीं भर रहा है, C S three C double bond O C C H three C H three ले लेता हूं उधर, और then इधर मैं ले लेता हूं सी एच थ्री, इधर तो बच गया ये बैलेंस नहीं है तो एक और लगा दो सी एच टू। बोलो बोलो, इतने सारे क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने हैं, जवाब दो भाई, जवाब दो, किसकी रिएक्टिविटी ज्यादा है, ठीक है, बोलो जल्दी। ये क्या कह रहा है सर आपका ब्लैक कलर का शर्ट फेवरेट है क्या? यार किसी इंसान का कोई भी कपड़ा इतना भी फेवरेट नहीं होता है कि उसको रोज पहन ले। ये मैंने अपनी यूनिफॉर्म बना दी कि जब भी मैं वीडियो शूट करूंगा तो ब्लैक में करूंगा, दैट्स इट। सोचना ना पड़े कि कौन सा पहनना है, कौन सी में लाइट सही आ रही है, कौन से में कैमरा ग्रीनिश कर दिया, कहीं कुछ हो जाता है, कहीं कुछ हो जाता है, तो मैंने फिक्स करके रख दिया सेटअप, सोचना ना पड़े, कुछ करना ना पड़े, दैट्स इट, टाइम बर्बाद ना हो फालतू की चीज़ों में। सर मेरे मैथ्स में छब्बीस ही आए थे एट्टी में से, अभी मेरे ओवरऑल एट्टी फोर परसेंट है, पर मैथ्स बहुत कम है, क्या मैं jee दे पाऊंगा? मैथ्स में तो टोटल परसेंट देखते हैं वो तो एट्टी फोर आ रही है तो मैथ्स पीसीएम में तो कोई दिक्कत थोड़ी नहीं। बताओ बताओ आंसर बताओ जल्दी। हर्षद कह रहे हैं aldehyde group sir more reactive. I think aldehyde, think नहीं, करेक्ट बताओ। या सिंपल सी बात है, क्या मैंने क्या कहा था आपसे? मैंने आपसे कहा था कि जो रिएक्टिविटी है, है ना, मैंने अभी लिखाया था ना आपको, क्या लिखाया था कि जो रिएक्टिविटी है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। रिएक्टिविटी क्या होती है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके? हिंड्रेंस के।
किसके? हिंड्रेंस के। ये बात आपको पता है। तो हिंड्रेंस क्या होती है? बड़ा ग्रुप बढ़ता जाता है, हिंड्रेंस बढ़ती जाती है। तो यदि आप यहाँ पे देखो ये छुटकू से छुटकू है, है ना, तो न्यूक्लियोफाइल फटाक से अटैक कर देगा, रोक ही नहीं पाएँगे, तो रिएक्टिविटी इसकी ज्यादा हो गई। यहाँ पर क्या है, एक बड़ा ग्रुप आ गया ना, दो बड़े ग्रुप आ गए। अब न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे आएगा, पहली लात मार के भगा रहे होंगे उसको, बड़ी मुश्किल से रिएक्ट कर पाएगा, तो रिएक्टिविटी बहुत कम हो गई इसकी, समझ रहे? जैसे इन दोनों में करना है तो यहाँ पर सी एस थ्री था, यहाँ पर भी सी एस थ्री, यहाँ पर तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ हाइड्रोजन किया गया, ये ग्रुप आ गया। अब यार न्यूक्लियोफाइल जब अटैक करेगा, है ना, तो बहुत मुश्किल है ना, यहाँ पर बड़ी आसान से करेगा, एक चुटकू सा है, एक, एक थोड़ा बड़ा, एक चुटकू सा, रोक ही नहीं पाएँगे, तो रिएक्टिविटी उसकी ज्यादा होगी। हिंड्रेंस देखना, जैसे आप इसको और इसमें देखो तो यहाँ पर एक चुटकू ग्रुप है, ये ग्रुप और ये ग्रुप तो सेम है, इस ग्रुप को देखो सी एस थ्री यहाँ पर बड़ा ग्रुप है, तो अगेन यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल कैसे अटैक करेगा, बहुत बड़े बड़े ग्रुप हो गए तो इस पर कर देगा, तो इसकी रिएक्टिविटी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो ये जो भी मैंने ऑर्डर लिखे हैं, रिएक्टिविटी के ऑर्डर लिखे हैं, रिएक्टिविटी ऑर्डर, समझ पा रहे हैं? सोचना नहीं है, जवाब देना है, हाँ या ना, क्लियर है ये? बोलो। ठीक है, काफी सारे लोगों ने जवाब दिया है। ये पूछना what is inductive effect, GOC में पूछना, यही है इंडक्टिव इफेक्ट जो अभी मैंने पीछे बताया था, ये जो सी डबल बॉन्ड हुआ है ऑक्सीजन खींच लेता है इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ, उसी को इंडक्टिव इफेक्ट बोल रहे होते हैं। बोलो बोलो बोलो, समझ आ गया ये? अतुल कह रहे हैं आपका एक्सप्लेनेशन बीच में आए होगे ब्रो, यदि शुरू से देखते तो सब पल-, पल्ले पड़ता। चलो अब कुछ और रिएक्शन है, तो रिएक्टिविटी की सारी चीजें होगी, NCERT में शायद एक पॉइंट छूट रहा है मुझे, ये वाला, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। ये क्या कह रहे हैं, would you expect benzaldehyde to be more reactive और less reactive in nucleophilic addition reaction than propanal. ये पूछ रहे हैं कि आपके पास प्रोपेनल है, ये वाला C S three C double bond O H, और एक आपके पास इस पी एच की जगह, इस सी एस थ्री की जगह पी एच आ जाता है ये। तो पूछ रहा है कि कौन ज्यादा, अ, वो है रिएक्टिव, बेंजल Aldehyde रिएक्टिव है या फिर प्रोपेनल है, ठीक है। तो उसकी इन्होंने काफी सारी चीजें यहाँ पर बता रखी हैं, तो आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये क्या कह रहे हैं कि जो बेंजल Aldehyde है वो कम रिएक्टिव है। क्या है? बेंजल Aldehyde कम रिएक्टिव है, ठीक है। उसके कई कारण बता रखे हैं कि जब यहाँ पर, अ, ये न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा होगा तो जो ओ माइनस ये किसमें रेजोनेंस में जा रहा होगा, तो इसकी रिएक्टिविटी घट रही होगी। और दूसरा क्या है, ये बड़ा भी है पीएच, है ना, लार्ज साइज होने के कारण भी क्या है ये बताओ कम रिएक्टिव है, ठीक है, हिंड्रेंसेस में। चलो इसको नोट कर लो यदि किसी को करना हो तो।
सरंग कह रहे हैं सर NCERT पढ़ चुका हूँ पूरी, अब एबीसी से पढ़ रहा हूँ, कुछ भी पूछ लो बता दूंगा organic chemistry में से। अच्छा ऐसा, टिन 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 टिन, बढ़िया यार, थोड़ा सा प्रैक्टिस और कर लो आप। चलो अब यहां पर हम देखते हैं साइनोहाइड्रिन कैसे बनता है। तो एक बात याद रखो कि साइनोहाइड्रिन क्या होता है, यदि इस टाइप से कोई ग्रुप आर वन, ये कार्बन है, ये are to है, एक ही कार्बन पर यदि OH और सी एन दोनों साथ साथ आ जाएं तो दुनिया इसको किस नाम से जानती है, साइनोहाइड्रिन। क्योंकि साइनोहाइड्रिन आपके सामने बार बार आ रहा होगा, है ना, तो आपको पता होना चाहिए कि साइनोहाइड्रिन क्या होता है, ठीक है। तो cyanohydrin, cyano for cyano group C N, ठीक है, हाइड्रो हाइड्रोजन किसके लिए, हाइड्रोक्सी ग्रुप OH के लिए, सी एन के लिए। तो इस टाइप के कंपाउंड को हम क्या बोल रहे होते हैं, साइनोहाइड्रिन बोल रहे होते हैं, सिंपल है। तो बेसिकली होता क्या है कि जैसे आपने लिया, मान लो मैंने लिया R one C double bond O R two, और इसकी रिएक्शन मैंने किसके साथ करा दी, सी एन माइनस के साथ करा दी। तो सी एन माइनस क्या करेगा, यहाँ पर अटैक कर देगा। जब ये अटैक करेगा तो क्या बन जाएगा आपका, देखो इधर R one C N attack कर दिया, इधर सी एन, इधर आपका are to था, then यहाँ पर ओ माइनस। आपने क्या किया सेकंड स्टेप में इसको ओ मतलब एच प्लस दे दिया, तो ऑफकोर्स दे दो आर वन, ये कार्बन था, are to, इधर आपका क्या आ गया सी एन आ गया, और इधर आपका ओ एच आ गया। तो अब यदि आप ध्यान से देखो S P three hybridise carbon है, इस पर OH और सी एन दोनों ग्रुप एक ही कार्बन पर आ रहे हैं। तो जब भी कोई ऐसा केस आपके सामने आ जाए, एक ही कार्बन पर यदि OH और सी एन ग्रुप आ जाए, तो इस टाइप के कंपाउंड को दुनिया क्या बुलाती है, साइनोहाइड्रिन। तो ये जो ग्रुप है ये क्या है, हाइड्रोक्सी ग्रुप है, हाँ या ना, और ये जो नीचे है ये क्या है आपका साइनो। तो इस टाइप के कंपाउंड को हम क्या बोलते हैं, साइनोहाइड्रिन, ठीक है। तो बेसिकली सी एन ने यहाँ पर अटैक किया, वो नेगेटिव आ जा, एच प्लस दे दिया, आपने ये बना लिया। सी एन कैसे बना रहे होते हैं, S C N O H minus है ना, एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी, एच प्लस इसको दे देता है तो सी एन माइनस बन गया। ये क्या न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट कर रहा होगा, that's it, कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है। तो cyanohydrins are useful synthetic intermediate, उसका क्या ही करें हम। ये समझ में आ गया साइनोहाइड्रिन कैसे बना। तो एक ही न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन करा रहे हैं, जैसे ये, ये बड़ी सिंपल, कुछ नहीं करना है। आपके पास मान लो ऐसा कोई कंपाउंड है जैसे R one C double bond R, ठीक है। अब आप इसकी reaction N S S O three के साथ कराना चाह रहे हो, तो आप क्या कीजिए नॉर्मली, और बाद में आप क्या कर देते हो इसमें एच प्लस से ट्रांसफर ट्रांसफर हो रहा होता है, ठीक है, ओके। तो देखना इसमें क्या होगा, सुनना, जब आप इसकी रिएक्शन इसके साथ कराते हो तो ये न्यूक्लियोफाइल की तरह अटैक कर रहा होता है। तो यहाँ पर क्या जाएगा आपका R one C O minus R two, और इधर क्या जाएगा आपका एस ओ थ्री एच, ठीक है। अभी एच प्लस इसको ट्रांसफर कर देता है, जब एच प्लस इसको ट्रांसफर कर रहा होता है तो ये क्या जाता है आर वन सी, यहाँ पर आपका ओ एच are to और ये आपका एस ओ थ्री माइनस। अभी एन ए प्लस के साथ खुश रहता है, तो ये कंपाउंड आपका बन जाता है, और इसमें कुछ भी आपको ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है, that's it.
फिर नेक्स्ट है, यहाँ पर काफी सारी इंपॉर्टेंट चीजें थी, जैसे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट हमने यहाँ से उड़ा दिया है और कहा है कि हमने आपको क्लास, सॉरी चैप्टर 11 में पढ़ा दिया है, तो अब हम आपको यहाँ पर क्यों बताएँ, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, मेंस, neet, JEE एडवांस तीनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की मैं आपको बता देता हूँ कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ना कैसे क्या रिएक्शन होती है, ठीक है। जैसे आपने कोई भी कंपाउंड लिया, मान लो मैंने ले लिया C S three C double bond O और यहाँ पर सी टू एच फाइव, ठीक है। यदि आप इसकी रिएक्शन कराते हो, किसके साथ कराते हो, C S three M G B R के साथ, इसको अपन क्या बोलते हैं, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बोल रहे होते हैं। तो क्या सीन होता है, देखो यहाँ पर तो डेल नेगेटिव आता है, ये डेल पॉजिटिव है, तो ये आपको पता है कार्बन के पास डेल डेल पॉजिटिव है, इस पर डेल नेगेटिव है, तो ये जो सी एस थ्री है वो इस कार्बन पर अटैक कर देता है। क्या कर देता है, इस कार्बन पर ये अटैक कर देता है। टू की आवाज कहाँ से आई, नेटवर्क सही है ना सब, हाँ जी सुनना। तो जब ये कार्बन इस पर अटैक करता है तो ये क्या आ जाएगा, सी एच थ्री, यहाँ पर अटैक कर दिया कार्बन ने, सी एच थ्री, इधर तो आपका सी टू एच फाइव था, सी एच थ्री ने अटैक कर दिया उधर ना, यहाँ पर ओ माइनस था। अब इस ओ माइनस को बैलेंस कर रहा होता कौन, एम जी बी आर, ठीक है, ये प्लस में। अब इसमें क्या करते हो आप, पानी डाल देते हो। क्या करते हो इसमें, पानी डाल देते हो। तो जब आप इसमें पानी डालते हो, जब आप इसमें पानी डालते हो एच टू ओ, तो क्या होता है, एच प्लस इधर आ जाता है और ओ एच माइनस उधर आ जाता है। तो जब एच प्लस इसमें डालोगे तो सी एच थ्री सी, यहाँ पर ओ एच आ जाएगा, इधर सी टू एच फाइव आ जाएगा, इधर आपका सी एच थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब जो ओ एच बचा, आप क्या कीजिए, जब आप इसको ब्रेक करोगे तो यहाँ पर एच प्लस और ओ एच माइनस इस तरीके से ऐड कर दीजिए। अब मैग्नीशियम तो आपको पता है एम जी टू प्लस होता है, तो एक एम जी के पास ओ एच माइनस है और एक बी आर माइनस है, तो ये तो बाय प्रोडक्ट बन गया, हमको ये बनाना था। तो ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की एक मैकेनिज्म हुई जो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि रटने से काम नहीं चलेगा, मेंस वाले भी मजे ले सकते हैं। जैसे यहां पर इन्होंने पानी डाला है, वो आपसे देंगे कि आप पहले स्टेप में C S three M G B R ले रहे हो, सेकंड स्टेप में एच टू ओ न लेते हुए आप डी टू ओ ले रहे हो। तो जब भी वो यहाँ पे ड्यूटेरियम ले लेते हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट इसमें लुढ़क जाते हैं, उनको पता ही नहीं चलता है, ठीक है। तो यदि आप मैकेनिज्म से जा रहे होगे तो आपको पता चल रहा होगा कि यहाँ पर ओ एच आया है, यहाँ से आ रहा है, आया ना, तो अभी यहाँ पर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा, और डी कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा। क्यों? क्योंकि एच प्लस और ओ एच माइनस है, ये पानी ले रहे हैं, तो अभी क्या होगा, डी प्लस और ओ डी माइनस, ओ डी नहीं ओ डी माइनस, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा ओ डी, तो यहाँ पर आपका ओ डी, क्लियर है। तो इस तरीके से मैकेनिज्म से आप गुजर सकते हैं, ठीक है। अरे सर छिपकली गिर गई मेरे पे, गजब गजब के लोग हो भाई, भगाओ छिपकली को। छिपकली क्यों गिर रही है तुम्हारे ऊपर, घूर रहे होगे बैठ के छिपकली को, नहीं उसको गुस्सा आ गया होगा कि चिढ़ा रहा है इतनी देर से, कुछ खाने को लिए भी नहीं दे रहा है, ठीक है। समझ आया ये?
बोलो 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 जल्दी बोलो। सर इस रिएक्शन में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा है? <laughs> इसमें इतनी सारी नेम रिएक्शन है, जैसे ये है बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एडवांस में भी पूछ लेते हैं। तो मैं यदि जो जे एडवांस वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए कुछ कुछ चीज़ें बताऊं, ठीक है, तो वो उनके लिए इंपॉर्टेंट होंगे, board वाले हैं उनके लिए अलग चीज़ें इंपॉर्टेंट है, मेंस और neet का अलग कहानी है, तो सब देखते चलो आगे बढ़ते चलो। जैसे ये NCERT में दिया ही नहीं था वो यहाँ पर, बट हम पहले पढ़ चुके हैं उसको तो दिक्कत नहीं है, पर कुछ स्टूडेंट मुझे पता है पहली बार देख रहे होंगे इसको। दूसरा एडिशन ऑफ अल्कोहल। अब यहाँ से दो चीजें शुरू हो जाती हैं, एक इसमें हेमी एसिटल हेमी कीटल की बातचीत ये कर रहे होंगे, एसिटल और कीटल, ठीक है, जैसे ये रहा एसिटल हेमी एसिटल, ठीक है, कीटल दिया है हेमी कीटल नहीं दिया है, है ना, तो इसको देखना बनता है क्योंकि इंपॉर्टेंट ये है। एक मिनट रुकना, इसमें वो कहाँ गया है, ठीक है। अब सुनो ध्यान से, वैसे तो रिएक्शन तो एक जैसी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या ये आपने एल्डिहाइड लिया है, क्या लिया आपने एल्डिहाइड लिया है, R C double bond O H, ठीक है, इसकी रिएक्शन आप अल्कोहल के साथ करा रहे हैं, है ना, तो ये क्या आपका कोई भी अल्कोहल हो सकता है, जैसे C S three O H है सपोज that, ठीक है, तो ये कहाँ जाएगा, यहाँ पर सी एस थ्री अटैक कर देगा, यस और no, sorry C S three O है ना, हाँ, तो ये ओ सी एस थ्री यहाँ पर अटैक कर देगा, तो प्रोडक्ट क्या बन जाएगा आपका आर सी ओ माइनस, और इधर क्या जाएगा आपका O C S three, then hydrogen यहाँ पर था, बाद में क्या जाएगा यहाँ पर एच आ जाएगा, तो प्रोडक्ट कुछ इस तरीके से मिला। तो अब आपको देखना यह है कि ये जो कार्बन था इससे एक तो आपका ओ एच आया और दूसरा आपका ओ सी एस थ्री आया, ठीक है, तो इसके बेसिस पर हम डिसाइड करेंगे कौन सा एसिटल है और कौन सा हेमी एसिटल है, ठीक है। तो मैं सिंपल सा यदि आपको समझाऊं, बाकी इसमें कुछ रिएक्शन रिएक्शन करना बड़ा आसान काम है, याद यदि आपको कुछ रखना है तो ये हेमी एसिटल और कीटल है, इसको <coughs> ढंग से समझ लीजिए, सिंपल है। क्या यदि आपके पास एल्डिहाइड है, यदि आपके पास एल्डिहाइड है, ठीक है, तो मान लो एल्डिहाइड हो सकता है आपके पास, ऐसा होगा aldehyde R C H O, है ना। अब जब आप इसकी रिएक्शन करा रहे होते हो अल्कोहल के साथ, दो सीन यहां पर क्रिएट होंगे। ये चूंकि अल्कोहल है तो आर सी एच मैं इस तरीके से लिख रहा हूं, दूसरा यहां पर क्या आ जाएगा, एक ग्रुप आएगा आपका ओ आर आ जाएगा और एक ग्रुप आएगा आपका ओ एच। फिर एक केस आपका ऐसा होगा आर सी एस तो है ही, यहां पर एक ओ एच होगा और दूसरा का दूसरा नहीं, एक ओ आर और दूसरा भी क्या होगा आपका ओ आर होगा। तो ये किसका केस हो गया, एल्डिहाइड का केस हो गया, ठीक है। ये ये इंपॉर्टेंट है, पहचानना आ जाना चाहिए। फिर दूसरा आपका होता है कीटोन। क्या होता है कीटोन? यदि आपके पास कीटोन है तो कीटोन कैसा होता है भाई साहब, कीटोन कुछ ऐसा होता है R one C R two double bond O, इसकी रिएक्शन आप करा रहे हो यहाँ पर, तो यहां से जो प्रोडक्ट मिल रहा है वो कुछ ऐसा मिल रहा है आर वन सी, ये तो सेम ही रहेगा, है ना, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब एक जगह आपका OH आया, एक जगह आपका OR आया, यहां पर OR आया, यहां पर आपका OR आया, ठीक है। इनके नाम आपको पता होना चाहिए क्या, कि एल्डिहाइड से जो बन रहा होता है इसको अपन क्या बोलते हैं, एसिटल, और कीटोन से जो बन रहा होता है इसको क्या बोलते हैं, कीटल। यदि दोनों जगह OR और OR आ जाए तो ये क्या हो जाएगा आपका एसिटल, क्या हो जाएगा एसिटल। और एक जगह आपका OH आ रहा है, एक OR आ रहा है, यानी कि आधा हो रहा है ना, तो इसको अपन क्या बोलते हैं, हेमी एसिटल, क्या बोलते हैं, हेमी एसिटल। सेम तरीके से यदि आप यहां पर देखो, यहां से क्या बनता है कीटल, तो ये OH और OR आधा आया है ना, तो इसको क्या बोलेंगे, हेमी, हेमी एसिटल, पहचान हेमी कीटल, कीटल है ये, हेमी कीटल। और ये क्या हो जाएगा, दोनों जगह OR OR है, तो इसको अपन क्या बोल देंगे, कीटल। That's it. ये आपको पता होना चाहिए, इसको नोट कर लो, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कंफ्यूज हो जाओगे, NCERT में उतना ढंग से दे रखा नहीं है, ठीक है। जैसे यदि आप यहाँ पर एग्जांपल देखते हो तो ये एल्डिहाइड से बनना है CH है ना, तो OR और OH, तो हेमी एसिटल, तो दोनों जगह OR OR आ गया है ना, अल्कोहल अल्कोहल ऐड करते जा रहे हो तो एसिटल। जैसे HCl dilute HCl gas इसमें ऐड करते हो है ना, ये आपका अल्कोहल है, तो यहाँ पर इस तरीके से कोई कंपाउंड बना है ना, क्योंकि आपने क्या किया यहाँ पर ही जा रहा है ना, तो देखना क्या होता है इसमें OR group है और ये भी क्या आपका OR, OR OR, तो इसको अपन क्या बोल देंगे, कीटल। यदि एक जगह OH और OR होता तो उसको क्या बोलते हैं, हेमिकीटल। तो ये नाम इसका इंपॉर्टेंट है, नोट करो इसको। सर क्या बोल रहे हैं, सिस और ट्रांस में टाई हो जाए, टाई क्यों होगा उन पे, उसके लिए वो देखो स्टीरियो आइसोमर्स वाला वीडियो देखो मेरा, वो समझ आ जाएगा, ठीक है। ये कौन पूछ रहा है भाई, जगरीत आहूजा पूछ रहे हैं सर जी क्या पढ़ाओगे आज। भाई मारो रे मारो, थोड़ा बहुत तो देख के आया करो चैप्टर का थंबनेल। जब आपने वीडियो पर क्लिक किया होगा तो वहां पर ऊपर लिखा होगा Aldehyde Ketones कार्बोक्सिलिक, है ना। वैसे मैं केमिस्ट्री पढ़ाता हूँ आपको, ये मत बोलना कि संस्कृत चल रहा है क्या यहाँ पे, ये नहीं पता कि पढ़ा क्या रहे, गजब है, गजब सीन है। क्यों ये कह रहा है I am from sir's office, वाह वाह वाह, झूठ बोलते रहते हो। Kindly draw and explain structure of carbonyl group, ये सब हम पहले पढ़ा चुके शुरू में, उसका जो छूट गया तो आप देख लीजिएगा वो, ठीक है। ये जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है ये क्या है, जैसे यदि बीच में ये देखो तो इसको क्या बोल रहे होते हैं बताओ, वही है।
ठीक है, चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। ये सब चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। ये कहां से आएगा ग्रिग्नार्ड, अच्छा ये पढ़ा चुका हूं मैं, उसमें कोई छूट रहा है क्या? नहीं छूट रहा था, ठीक है ठीक है। Then इसके बाद क्या आपका ई पर हम पहुंचते हैं, addition of ammonia and its derivative. ये ना बड़ा ही सिंपल है, कुछ नहीं करना है इसमें। आपको पता है क्या कि अमोनिया और अमोनिया डेरिवेटिव्स की बात कर रहे हैं, तो ये क्या होता है आपका अमोनिया होता है, नहीं ये अमोनिया नहीं होता है, ये अमोनिया है एन एच थ्री, ठीक है। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं N H two R N H two, हाँ या ना लिख सकते हैं। अब इस आर की जगह हो सकता आप एच लगाओगे आर की जगह तो यही आ जाएगा, यस और नो। तो मैंने कहा कि क्या मैं इसकी जगह जेड लगा सकता हूं, Z N H two, yes और नो, क्योंकि आगे जो चीजें हैं देखना ध्यान से, मैं क्या कहना चाह रहा हूं, अमोनिया और अमोनिया डेरिवेटिव्स की बात कर रहा हूं, तो इंपॉर्टेंट है ये, इसलिए ये आपका अमोनिया होता है एन एच थ्री। तो सिंपलिसिटी के लिए यदि मैं अमोनिया डेरिवेटिव्स की बात करूं तो इसको पहले मैं एच टू एन और एच इससे लिख सकता हूँ, ये क्या है आपका अमोनिया ही है, हाँ या ना। अब डेरिवेटिव की जगह एच टू एन और जेड, तो ये क्या है अमोनिया डेरिवेटिव है, इसमें जेड की एच आर है ना, इथाइल मिथाइल फिनाइल और पता नहीं हाइड्रोजन वगैरह वगैरह बहुत सारी चीजें आ सकती हैं, ठीक है। तो सर इसमें क्या हुआ, इससे ना आपकी बहुत सारी रिएक्शन सॉल्व हो रही होंगी, बहुत सारे प्रोडक्ट आप आसानी से बना पाओगे, ध्यान से देखना, ठीक है ठीक है। चलो फालतू क्वेश्चन मत करो, अभी थोड़ा सा पढ़ो, इंपॉर्टेंट है। तो ये क्या आपका कार्बोनिल है और ये क्या आपका अमोनिया डेरिवेटिव है। तो आप क्या करो, सिंपल यहां से पानी निकाल दो, एच टू ओ। जैसे ही आप पानी निकालो, पानी निकालने का प्रोडक्ट बनाने का एन जेड, ये आपका प्रोडक्ट बन गया। और यही सब चीजें आपको अप्लाई करते हुए आगे बढ़ना है। देख रहे हैं आप फाइनल प्रोडक्ट, पानी निकल गया यहाँ से, ठीक है। अब रिएक्शन होने का तरीका अलग है, यहाँ पर आपका लोन पेयर है, ठीक है। रिएक्शन कैसे होती है, इसके पास लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, इस पर डेल पॉजिटिव डेल नेगेटिव है, तो ये लोन पेयर यहाँ पर अटैक कर रहा होता है, तो यहाँ पर अगेन ओ माइनस है ना, ओ नेगेटिव आता है इधर एन एस जेड, तो बाद में आप इसमें से फिर से पानी निकाल सकते हो। तो एच टू ओ, यहाँ से एच टू हो जाता है आपका, तो जब एच टू हो जाता है तो इसकी डबल बॉन्ड आ जाता है C double bond N Z. तो हमको इस प्रोडक्ट को डायरेक्ट बनाना है। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि जो जेड है वो कुछ भी हो सकता है, अल्काइल अराइल ओ एच फलाना ढिकाना, इतना सारा चाहिए, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं कि जो अमोनिया डेरिवेटिव्स है, इतनी सारी NCERT में जो रिएक्शन दी है ये चुटकी में सॉल्व होती हैं, बहुत टफ नहीं है, बहुत ही ज्यादा सिंपल है, ठीक है। देखो ये कौन बोल रहा है, सर आप मेरे को इग्नोर कर रहे हैं, भाई मैं कभी किसी को इग्नोर नहीं करता हूं, ठीक है। चलो आगे बढ़े, सुनना ध्यान से। क्या जैसे आपके पास क्या है, यहां पर आपको प्रोडक्ट बनाने हैं, आपके पास एक कार्बोनिल ग्रुप है सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। यदि आप इसकी रिएक्शन अमोनिया के साथ कराते हो तो अमोनिया क्या होता है, एन एच थ्री होता है। इसको ऐसे लिख लो। आप क्या करो, यहाँ से पानी निकाल दो। जब पानी निकालोगे तो ये क्या आ जाएगा, C double bond N H. Yes देखो इधर, ये रहा C double bond N H. और दुनिया इसको क्या बोलती है, इमाइन। तो ये नाम भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। दूसरा आप क्या करते हो, जगह कम पड़ जाएगी क्या, ये आपको समझ आ गया, मैं इरेज कर रहा हूं इसको साथ साथ, है ना, तो आप लास्ट में देखते रहना। जैसे आर है, ठीक है, तो आपके पास क्या है, again C double bond O है, और यहां पर क्या है एच टू एन, और ये क्या आपका आर, आर ग्रुप यहां पर आ रहा हुआ। तो बेसिकली मैं लिख देता हूं कि जैसे मान लो आपने लिया एच टू एन और यहाँ पर आपका जेड है, और यदि आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ है तो आप क्या करोगे, यहाँ से पानी निकालोगे और जो प्रोडक्ट आपका बनेगा कुछ ऐसा बन जाएगा C double bond N Z, ठीक है। अब जेड की यदि आपका एच आ रहा है तो ये एन एच, एच यहाँ आ जाएगा, यदि आर आ रहा है तो पानी निकालो यहाँ से, तो यहाँ पर आर आ जाएगा, ठीक है। ओ एच आ रहा है जिसको हाइड्रोक्सिल अमन होता है तो ओ एच आ जाएगा। इसके नाम पता होना चाहिए, C double bond N R, इसको क्या बोलते हैं, स्किप बेस। ये क्या है, ऑक्सिम, ये पता होना चाहिए ऑक्सिम, ठीक है। सी डबल बॉन्ड एन इस पर लोन पेयर और ये आपका ओ एच, ये क्या होता है, आपका ऑक्सिम होता है। हाइड्राजीन, ठीक है, हाइड्रा, अच्छा यार ये कंफ्यूज हो जाओगे आप, कोई नहीं समझते। जैसे यदि आर की जगह एन एच टू आ जाए तो N H two N H two, इसको अपन क्या बोलते हैं, हाइड्राजीन। ये क्या है, हाइड्राजीन। तो इसमें से आप पानी निकालोगे, हाँ ना, तो पानी निकालोगे तो ये C double bond N N H two आ जाएगा, इसको क्या बोलेंगे, हाइड्राजोन। समझ पा रहे हो इसको। जैसे फिनाइल हाइड्राजीन है तो ये वाला ग्रुप लग जाएगा जेड की जगह, इसको क्या बोलेंगे, फिनाइल हाइड्राजोन, समझ रहे। जैसे यदि आपने ये लिया टू फोर डाइनाइट्रो फिनाइल हाइड्राजीन, तो ये ग्रुप चला जाएगा जेड की जगह, इधर आ जाएगा ना ये पूरा का पूरा, क्या समझ, तो इसको क्या बोलते हैं, सब कुछ सेम है, बस हाइड्रोजन के हाइड्रोजन कर दो। जैसे इधर देखो ये है, अच्छा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सेमी कार्बाजाइड। क्या है, सेमी कार्बाजाइड। तो इसमें से भी आपका यहाँ से पानी निकलेगा और ये कुछ इस तरीके से बन रहा होगा, और इसको हम क्या बोलते हैं, सेमी कार्बाजोन। इसको मैं थोड़ा सा अलग से लेता हूँ क्योंकि ये इसमें एक सिंपल क्वेश्चन है जो जेई एडवांस में पूछा गया था, ठीक है। क्या कि आपने ये कार्बोनिल ग्रुप लिया, हाँ जी, और इसकी रिएक्शन आप करा रहे हो किसके साथ, H two N N H C double bond O N H two. Question ये है कि आपने पानी निकाल दिया यहां से, तो पानी तो आप यहां से भी निकाल सकते थे, तो मैं पूछ रहा हूं क्या पानी हम यहां से निकाल सकते हैं या नहीं, इस नाइट्रोजन को इन्वॉल्व कर सकते हैं या नहीं, लोन पे तीनों नाइट्रोजन के पास है, ठीक है। तो यदि ये रिएक्शन हो रही है तो प्रोडक्ट आपका जो बन रहा है वो कुछ ऐसा बन रहा है, C double bond N single bond N H C double bond O N H two, समझ रहे। तो यहां से आपका पानी गया, बाकी सब कुछ सेम है, ठीक है। मैंने पूछा जो क्वेश्चन, क्या पानी आपने एच टू ओ यहां से निकाला, क्या इससे भी निकाल सकते थे, बोलो बोलो। तो इसको हम क्या बोलते थे, सेमी कार्बाजाइड, ठीक है। तो ये क्या होगा, सेमी कार्बाजोन।
बोलो जल्दी, लास्ट में दिया है ना कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। मैंने जो क्वेश्चन पूछा उसका आंसर बता दो फटाफट। निखिल कह रहे हैं सर आराम से पढ़ाओ प्लीज। आराम से चल रहा है, उसमें कुछ अभी कुछ बताया ही नहीं है मैंने, तो कितना सिंपल है। ये है आपका सी डबल बॉन्ड ओ। यदि आपके पास कोई ऐसा केस है H two N H two और जेड, ठीक है, अमोनिया डेरिवेटिव्स है, तो आपको सिंपल सा क्या करना है, इसमें से पानी निकाल देने का। जब आप पानी यहाँ से निकालोगे तो सी डबल बॉन्ड इधर क्या जाएगा आपका एन जेड, दैट्स इट, ठीक है। इस टाइप के आपके प्रोडक्ट बन रहे हैं। यदि यहाँ पर एच है, अमोनिया है तो एच होगा, तो एच यहाँ आ जाएगा। यदि यहाँ पर ओ एच है, हाइड्रोक्सिल अमीन है, ओ एच है, तो ओ एच यहाँ पे आ जाएगा। और यदि ओ एच आ रहा है तो उसको क्या बोलते हैं, ऑक्सिम बोलते हैं। तो वो सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। यस और नो? ये कह रहे हैं सर ऑर्गेनिक कब चलेगा सर? ये जो मैं पढ़ा रहा हूं ये क्या है, फिजिकल केमिस्ट्री या इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री? क्यों, क्या है ये बताओ, बताओ जल्दी बताओ। महमूद पटेल, मैंने जो पूछा उसका आंसर कोई बता रहा है कि नहीं बता रहा है? ये कह रहे हैं डिहाइड्रेशन, शशिकला बोल रही हैं सर केमिस्ट्री कब पढ़ाएंगे? पढ़ाएंगे पढ़ाएंगे केमिस्ट्री पढ़ाएंगे, टाइम आने दो, सब पढ़ाएंगे। सर क्लास कब से स्टार्ट होती है? नौ बजे से स्टार्ट होती है डेली, डेली नहीं मतलब जब भी होती है। तो यार इसका एक सिंपल सा रीजन है कि ये जो है ना रेजोनेंस में जा रहा होता है लोन पेयर, ये नहीं जाता है। तो ये जो लोन पेयर है वो क्या है, लोकलाइज्ड, यानी कि एक ही जगह है। और ये जो लोन पेयर है वो क्या है, डीलोकलाइज्ड। दैट्स वाई इस तरीके से इस नाइट्रोजन का जा रहा होता है ना एच टू ओ। अच्छा वैसे तो मैं सब बता चुका हूं, बट फिर भी एक बार और इसको समझ लो। जैसे एच टू एन है, यदि इसकी रिएक्शन की मैं एन एस यहाँ पर मैं ओ एच ले लूं तो इसको क्या बोलते हैं, हाइड्रोक्सिल अमाइन, है ना। ये क्या आपकी हाइड्रोक्सिल अमाइन, यस और अमीन्स डेरिवेटिव है कि नहीं? हाँ। तो क्या करोगे आप, पानी निकालोगे, उसमें तो अपन एक्सपर्ट हो चुके हैं अभी, है ना। तो एच टू यहाँ से पानी निकाला, जैसे ही आपने पानी निकाला तो क्या जाएगा, सी, यहाँ पर डबल बॉन्ड एन, ठीक है, और इस पर क्या आपका ओ एच है, आया ना, और ये लोन पेयर। तो ध्यान रखना इसको अपन क्या बोलते हैं, ऑक्सिम। ऑक्सिम बार बार आपके आंखों के सामने आएगा, ऑक्सिम, साइनोहाइड्रिन, स्किप बेस, पहचान में आना चाहिए। यदि इसकी जगह आर आ जाए तो स्किप बेस होता है वो, ओ एच आ जाए तो ऑक्सिम होता है, समझ रहे हो। एक ही कार्बन से सी एन और ओ एच आ जाए तो क्या होता है, साइनोहाइड्रिन होता है।
ठीक है सर, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन वो लास्ट में बताएंगे, पहले पढ़ तो लो। aldol condensation है, है ना, कैनिजारो रिएक्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है वो। ओके, हम पढ़ क्या रहे थे, केमिकल रिएक्शंस पढ़ रहे हैं, तो कुछ कुछ चीजें हमारी यहाँ पर खत्म होती हैं। अब इसके बाद आपका रिडक्शन, क्या है रिडक्शन, इसके रिडक्शन किस तरीके से हो रहे होंगे, ठीक है। तो जो आपके एल्डिहाइड कीटोन है, यदि हम इसका रिडक्शन करना चाहें तो क्या प्रोडक्ट बनेंगे वो हम देखना चाहते हैं। तो पहला रिडक्शन है रिडक्शन टू अल्कोहल, ठीक है। तो ये तो मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि यदि आपके पास एल्डिहाइड है, क्या है एल्डिहाइड, और एल्डिहाइड में आप कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट लेते हो, एल्डिहाइड में रिएक्शन क्या ही होती है, तो रिड्यूसिंग एजेंट लेते हो तो हमको यहाँ पर क्या मिल जाएगा, वन डिग्री अल्कोहल मिल जाएगा, हाँ या ना, यस और नो। अब आपके पास कीटोन है, ठीक है, कीटोन की रिएक्शन भी आप किसके साथ कराते हो, रिड्यूसिंग एजेंट के साथ कराते हो, तो यहाँ पर हमको टू डिग्री अल्कोहल मिल जाएगा। कई बार पढ़ रखे हैं, पीछे पढ़ाया था, नहीं पढ़ाया है क्योंकि आप भूल जाते हो, याद कुछ रहता नहीं है, यस और नो, ठीक है। तो देखो भाई साहब, मैंने आपको बताया था कि यदि आप कोई भी एल्डिहाइड लेते हो, मैंने ले लिया C H three C H O, ठीक है, ये क्या आपका एल्डिहाइड है। यदि इसकी रिएक्शन आप एच टू निकल के साथ कराते हो, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ कराते हो, सोडियम बोरा हाइड्राइड के साथ कराते हो, पॉइंट ज़्यादा बड़ा हो गया, तो आपको पता है ये सारे के सारे क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट, सारे के सारे क्या है ये रिड्यूसिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट है ये, ये सब क्या है आपके रिड्यूसिंग एजेंट, ये भी, ये भी और ये भी। तो ये एल्डिहाइड को किस में रिड्यूस करते हैं, एल्डिहाइड को किस में रिड्यूस कर देते हैं, अल्कोहल में। तो यहाँ पर one two one degree alcohol आ जाएगा, यानी C S three C H two O H, सब जगह यही आ जाएगा, सुनो C S three C H two O H, तो तीनों केसेस में यही आ रहा होगा, यानी कि प्राइमरी वन डिग्री अल्कोहल। तो कई बार मैंने आपको बता रखा है कि यदि आपके पास वन डिग्री अल्कोहल है, इसका ऑक्सीडेशन आप करवाओगे तो आपको एल्डिहाइड मिलेगा, इसका ऑक्सीडेशन करवाओगे तो आपको एसिड मिलेगा। उल्टा जाओ, इसका रिडक्शन करवा दो आप, क्या करवा दो, रिडक्शन, तो हमको क्या मिलता है, वन डिग्री अल्कोहल। इसका रिडक्शन करवा दोगे तो एल्डिहाइड, डायरेक्ट करवाओगे तो एसिड, ये वन डिग्री अल्कोहल। तो बताया कि नहीं बताया पहले, कई बार बताया, ठीक है, बोलो आगे बढ़े। सेम तरीके से यदि आप कीटोन का भी केस यहाँ पर लेते हो, किसका, कीटोन का, तो कीटोन में जैसे आपने लिया C S three C double one O C S three, दुनिया इसको क्या बुलाती है, कीटोन, आपको भी पता है कीटोन है। तो यदि आप इसकी रिएक्शन कराते हो किसके साथ, सेम चीज रिड्यूसिंग एजेंट, जैसे एच टू निकल है, निकल की यहाँ पर पी टी ले सकते हो ना, पी नहीं पढ़े तो पिटे, यहाँ पर भी कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। दूसरा आपने ले लिया यहाँ पर sodium borohydride, lithium aluminium hydride, हाँ या ना, तो ये सारे के सारे रिड्यूसिंग एजेंट है। तो आपको पता है कि कीटोन का यदि हम रिडक्शन कराते हैं तो हमको क्या मिलता है, सेकेंडरी अल्कोहल। क्या मिलता है, सेकेंडरी अल्कोहल। तो यहाँ पर हमको क्या मिल जाएगा, तीन कार्बन है उसमें, C S three C H C S three, यहाँ पर क्या जाएगा आपका ओ एच, यस और नो। तो हमको क्या मिला यहाँ पर, सेकेंडरी अल्कोहल, यानी कि टू डिग्री अल्कोहल। तो एल्डिहाइड के रिडक्शन से प्राइमरी अल्कोहल मिलता है और कीटोन के रिडक्शन से सेकेंडरी अल्कोहल मिलता है। नितिन शर्मा जी, हमने कहा है कि चैप्टर कंप्लीट हो जाने तो हम बताएंगे कि कौन सी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, बीच में नहीं बता रहे होंगे। तो ये बात आपको समझ में आ गई? हाँ जी, थोड़ी थोड़ी आ गई। तो अपन वापस आ जाते हैं, ठीक है। तो पहला आपको समझ आया कि अल्कोहल में रिडक्शन कैसे कर सकते हैं, वन डिग्री टू डिग्री, ठीक है। दूसरा है रिडक्शन टू हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन में कैसे रिडक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हैं। एक है आपका Z N H G S C L, Z N H G S C L, इसको अपन क्या बोलते हैं, क्लेमेंसन रिडक्शन। इसको हम क्या बोल रहे होते हैं, क्लेमेंसन रिडक्शन। दूसरा है वॉल्फ किश्नर रिडक्शन, है ना। तो इसका जो रिएजेंट है वो क्या है, N H two N H two H two, ठीक है। तो ध्यान रखना क्लेमेंसन रिडक्शन और ये जो आपका वॉल्फ किश्नर रिडक्शन है, दोनों के केसेस में प्रोडक्ट सेम है, रिएक्टेंट सेम है, प्रोडक्ट सेम है, रिएक्टेंट सेम है, अंतर किसमें आ रहा है, सिर्फ और सिर्फ रिएजेंट में। एक में रिएजेंट है Z N H G S C L acidic, दूसरे में N H two N H two K O H ethylene glycol heat. Product आपको सेम बना देना है, क्या कर देना है, ये जो है इसको हटा के बस सी एच टू लगा देना है, सी एच टू आ जाएगा, इसको हटा के आपको सी एच टू लगा देना है, एन टू वहां से निकल जाएगा। तो ये क्या हो रहे होंगे, इसके प्रोडक्ट बन रहे होंगे। अब इसको भी यदि मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूं कि क्या है सीन, तो हम किसकी बात कर रहे हैं, क्लेमेंसन की, क्लेमेंसन, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, जैसे मैं पूछूं क्या प्रोडक्ट बनेगा, तो C S three C double one O H है। यदि आप इसकी एक्शन कराते हो Z N H G C L के साथ, तो आपको क्या करना है, यहाँ से हटा दो इसको, क्या बना दो, नॉर्मल हाइड्रोकार्बन, दो कार्बन का है तो दो कार्बन का अल्केन आ जाएगा। जैसे आपने वॉल्फ किश्नर रिडक्शन के साथ कराना है, मान लो वॉल्फ किश्नर रिडक्शन है, ठीक है, पूरा नाम नहीं लिख रहा, C S three C double one O, थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, C S two C S three मान लो ये है, ठीक है। तो यहाँ पर हम सेम चीज जो इसका था N H two N H two K O H वगैरह वो सब ले रहे हैं, बेसिक मीडियम होता है ऑफकोर्स आपको पता है, एथिलीन ग्लाइकोल भी ले रहे होते हैं। तो यहाँ पर इसकी जगह क्या जाएगा, सी एच टू आ जाएगा, तो एक दो तीन चार अल्केन आ जाएगा इधर, C S three C H two C H two C S three, that's it. तो ये क्या आपका वॉल्फ किश्नर रिडक्शन, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है, वॉल्फ किश्नर रिडक्शन, बोलो बोलो, क्लियर है। What is mean by localization and delocalization? Localization का मतलब ये है कि जो आपकी घर है वो एक जगह लोकेटेड है, फिक्स है, कहीं जा नहीं रहा, तो उसको क्या बोलेंगे। जैसे आपको जाना है, मान लो आपको मेरे पास आना है इंदौर, तो इंदौर यहाँ से वहाँ मूव नहीं करता है, फिक्स्ड है, तो आप लोकेशन चेक करते हो, लोकेट, लोकेशन, डी लोकेशन यानी कि मूव कर जाता है। जैसे मान लो इंदौर अभी यहाँ मध्य प्रदेश में, इंदौर यहाँ से कहीं दूसरी जगह पहुंच जाए, लाइक that, जैसे बस है, है ना, तो मूव कर रही होती है, तो उसको क्या बोलते हैं, डीलोकलाइजेशन, उसकी लोकेशन बदल रही है।
तो वैसे ही लोन पेयर की बदलती है डीलोकलाइजेशन, ठीक है। ये अब आप लोग, ये दो दो लोग आ गए हैं, एक ही आईडी है क्या तुम्हारी, हिमांशु शर्मा और नितिन शर्मा, क्यों सर इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन कौन सी है? अरे बोल तो रहा हूँ, खत्म होने तो चैप्टर फिर मैं बताऊंगा, सुनो तो, सुनते तो हो नहीं, नहीं सुनना है सर, समझ आ गया ये Clemmensen reduction, Wolff Kishner reduction, आपको एल्डिहाइड कीटोन कुछ भी दिया हो, दोनों में क्लेमेंसन और वॉल्फ किश्नर में क्या कर देना है, अल्केन बना देना है। सी डबल बॉन्ड ओ हटाओ, सी एच टू लगाओ, लिख लो, सी डबल बॉन्ड ओ हटाओ, सी एच टू लगाओ, है ना, सी डबल बॉन्ड ओ हटाओ, सी एच टू लगाओ, इसके क्या कर देना, सी एच टू लगा देना है, ठीक है। नॉर्मली क्या बनना है यहाँ पर, अल्केन बनना है, तो वही सब था इसमें। यदि आप देखो तो सी डबल बॉन्ड हट के सी एच टू आया, सी डबल बॉन्ड हट के सी एच टू आ जाएगा, ये आ गया C H two. Wolff Kishner reduction में आपका बेसिक मीडियम होता है, इसमें आपका एसिडिक मीडियम होता है। ओके, नेक्स्ट है आपका ऑक्सीडेशन। नेक्स्ट क्या है आपका ऑक्सीडेशन, कि ऑक्सीडेशन का क्या सीन है, ठीक है। तो यार मैंने आपको अभी अभी लिखाया था, क्या लिखाया था कि यदि आप वन डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हो तो एल्डिहाइड मिलता है, और एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन करोगे तो क्या मिल रहा होगा आपको, एसिड मिल रहा होगा। पता है कि नहीं पता है? बताया था मैंने पीछे, हाँ जी बताया था। तो यहाँ पर ना एक इंपॉर्टेंट है रिएजेंट जिसको अपन बोलते हैं टॉलेंस रिएजेंट। ज्यादा कुछ इसमें याद रखने की कोई जरूरत है नहीं वैसे, बट फिर भी थोड़ा सा इसको आपको इसके बारे में पता होना चाहिए कि टॉलेंस रिएजेंट ये जो टेस्ट है ये किसके द्वारा दिया जाता है, Aldehydes के द्वारा दिया जाता है। तो एल्डिहाइड क्या करते हैं, टॉलेंस टेस्ट देते हैं। Aldehydes क्या करते हैं, टॉलेंस टेस्ट देते हैं। तो टॉलेंस रिएजेंट क्या होता है आपका, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन, ठीक है। तो जब भी आप इसका रिएक्शन कराते हो किसके साथ, जब भी आप इसका रिएक्शन कराते हो किसके साथ, एल्डिहाइड के साथ, है ना। तो जब ये एल्डिहाइड के साथ रिएक्ट करता है तो यहां से एल्डिहाइड को तो ऑक्सीडाइज कर देता है किसमें, आर सी ओ माइनस में, और इधर आपका आ जाता है ए जी पी पी टी। इसका जो कलर होता है वो क्या होता है, सिल्वर कलर का होता है। तो इसको हम क्या कहते हैं, सिल्वर मिरर टेस्ट भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, silver mirror test, silver mirror test. तो ये आपको पता होना चाहिए कि एल्डिहाइड क्या कर रहा होता है, एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन किसमें होता है, एसिड में हो रहा होता है, है ना। तो यहां से टॉलेंस रिएजेंट क्या करते हैं, इस टेस्ट को दे रहे होते हैं। सेम चीज यदि मैं कीटोन की बात करूं तो कीटोन क्या करते हैं, टॉलेंस टेस्ट नहीं देते हैं। Ketones do not give Tollens test, Tollens test. Ketone क्या करते हैं, टॉलेंस टेस्ट नहीं देते, बस इतना आपको पता होना चाहिए। बाकी ये प्रोडक्ट नॉर्मल है, यदि आप इस बॉन्ड को तोड़ोगे है ना तो ऑक्सीडेशन यहाँ पर हो रहा होगा, इसको तोड़ोगे, ठीक है, तो क्लीवेज वगैरह बता रहे हैं, जैसे सी वन सी टू टूट रहा है, है ना, तो एक जगह आपका इधर एसिड आ रहा है और इधर भी आपका क्या रहा है एसिड, तो सब में एसिड एसिड बन रहा है, ऑक्सीडेशन वहां पर हो रहा है। तो बेसिकली आप एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन करो या कीटोन का, दोनों में क्या बन रहा होगा आपका, बताओ, एसिड बन रहा होगा, ठीक है। तो एल्डिहाइड ऑक्सीडाइज हो जाता है इजीली, कीटोन भी हो रहा होता है। तो एक यहाँ पर टॉलेंस टेस्ट है, एक आपका फेलिंग टेस्ट है। NCERT में जो रिएक्शन देखी है इसको लिख लो, समझना समझना मतलब याद मत रखना, ऐसे डायरेक्ट कोई रिएक्शन नहीं पूछते हैं जनरली, ठीक है, बट वो पूछते हैं कि कौन सा डिस्टिंग्विश करने के लिए board में क्वेश्चन आ जाता है। कन्वर्जन में, और कन्वर्जन में तो क्या यूज करेंगे इसको, जो आपका मेंस neet है उसमें बहुत सारा ऑप्शंस में इसका यूज कराया गया है, यदि आप पीवाई क्यूज देखते हो तो, ठीक है। तो क्या होता है, ये जो आपका एल्डिहाइड है, सिर्फ और सिर्फ एल्डिहाइड क्या करता है, टॉलेंस टेस्ट देता है। टॉलेंस टेस्ट मैंने आपको बता दिया है ना, टॉलेंस टेस्ट में जो रिएजेंट क्या होता है, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन होता है, इसको अपन क्या बोलते हैं, टॉलेंस रिएजेंट बोल रहे होते हैं, ठीक है। तो जब आप एल्डिहाइड का रिएक्शन कराते हो, ये वही है ना, यस और no, ammoniacal silver nitrate solution है ना, नाइट्रेट आप यहाँ पर लगा दो, लगाना है तो क्योंकि पानी में तैरता रहेगा तो कोई मतलब नहीं है। तो ये इसको तो ऑक्सीडाइज कर देता है, तो ये क्या हुआ, इसका ऑक्सीडेशन हुआ। और जो सिल्वर है ये यहाँ से रिड्यूस होकर यहाँ पर आ जाता है, पीपीटी बना लेता है। इसका जो कलर होता है वो क्या होता है, सिल्वर कलर का होता है। किस कलर का होता है ये, सिल्वर कलर का होता है। That's why हम इसको क्या बोलते हैं, सिल्वर मिरर टेस्ट भी बोलते हैं। यहाँ पर नहीं लिखा हुआ है तो आप लिख सकते हो सिल्वर मिरर टेस्ट। ये बात आपको समझ में आ गई। एक और बात आपको ये पता होना चाहिए कि जो Ketones है वो नहीं देते हैं, तो ये काम आता है किसके, एल्डिहाइड और कीटोन के पहचानने में। जब भी आपको एल्डिहाइड और कीटोन पहचानना है तो हम क्या यूज करते हैं, टॉलेंस रिएजेंट का यूज कर रहे होते हैं, तो आपको इजीली बता देगा कौन सा एल्डिहाइड है कौन सा कीटोन है। कैसे, जैसे मान लो दो बीकर हैं आपके, एक ये एक ये, हमको नहीं पता कि इसमें एल्डिहाइड है कि इसमें एल्डिहाइड है। तो जब भी आपने इसकी रिएक्शन कराई टॉलेंस रिएजेंट के साथ तो एल्डिहाइड पॉजिटिव टेस्ट देगा, यानी कि सिल्वर मिरर का पीपीटी मिल जाएगा, तो हम बोलते हैं वाह वाह इसमें ही एल्डिहाइड है, और नहीं दिया तो हम क्या देंगे, इसमें कीटोन है, ठीक है। दूसरा होता है आपका फेलिंग टेस्ट। क्या होता है, फेलिंग टेस्ट। तो फेलिंग टेस्ट में जो हमको ये क्या करता है, ये जो एल्डिहाइड है अगेन एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज करा देता है, ठीक है, किसमें, एसिड में। और यहां पर जो हमको पीपीटी मिलता है वो किसका मिलता है, Cu2O का रेड ब्राउन पीपीटी मिल रहा होता है, ठीक है, रेड ब्राउन पीपीटी मिल रहा होता है। अब इसमें कुछ पॉइंट्स पे लिख लो। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि फेलिंग्स रिएजेंट होता क्या है। तो बेसिकली एक सॉल्यूशन है दो चीजों का, किसका, solution A and solution Fehling solution B. तो अब इसमें क्या होता है, कॉपर सल्फेट हो रहा होता है, ठीक है, इसमें आगे लिखा नहीं है, ठीक है, ओके, तो आगे थोड़ा सा और पढ़ो। Fehling solution A is aqueous copper sulphate, तो जो फेलिंग सॉल्यूशन ए है उसमें क्या है आपका कॉपर सल्फेट एक्वस। दूसरा जो सॉल्यूशन बी है अल्कलाइन सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट है। इन दोनों को हम क्या करते हैं, बराबर मात्रा में मिला रहे होते हैं टेस्ट से पहले, और फिर एल्डिहाइड को इसके साथ फेलिंग्स रीजन के साथ हीट कर देते हैं, तब हमको एक रेडिश ब्राउन पीपीटी मिल जाता है, किसका, सी ओ टू ओ का, ठीक है। दूसरा इसमें एक इंपॉर्टेंट लाइन लिखी हुई है, वो ये है कि एरोमेटिक Aldehydes इस टेस्ट को नहीं देते हैं, एरोमेटिक एल्डिहाइड इस टेस्ट को नहीं देते हैं। तो इतना कुछ भी आपको याद नहीं रखना है क्या सीन है क्या नहीं है, सिंपल सी बात है। कॉपर सल्फेट है ना, जनरली आपको कॉपर यहाँ पर मिल रहा होगा, तो एल्डिहाइड की रिएक्शन कॉपर के साथ हो रही होती है, एसिड में ऑक्सीडाइज हो जाता है, और हमको जो पीपीटी मिलता है किसका मिलता है, सी ओ टू का मिलता है, ठीक है। तो ये क्या हुआ आपका फेलिंग्स टेस्ट हुआ। अब आगे बढ़ने से पहले इसको समराइज कर लो कहीं, वरना भूल जाओगे। जैसे मैं तीन केस आपके सामने लेता हूं, C S three C H O, ये बेंजल एल्डिहाइड और ये आपका कीटोन, ठीक है। और यहां पर मैं ले रहा हूं टॉलेंस रिएजेंट, यहां पर मैं ले रहा हूं फेलिंग्स रिएजेंट, ठीक है। तो आपको बताना है कि कौन सा पॉजिटिव देगा कौन सा नेगेटिव। तो ये तो एल्डिहाइड है, तो एल्डिहाइड टॉलेंस देता है, हाँ। फेलिंग्स टेस्ट देता है, हाँ। आगे आप बताओ, कीटोन देता है क्या? नहीं, कीटोन दोनों में से कोई भी टेस्ट नहीं दे रहा। इधर ये बेंजल एल्डिहाइड का केस है, यदि आपने ध्यान दिया होगा तो आप बता पाओगे, नहीं दिया होगा तो नहीं बता पाओगे। टिन, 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 टिन। ये कह रहे हैं सर फील नहीं आ रही है, केमिस्ट्री में फीलिंग्स लेना चाहते हो क्यों? वो यार एनसीईआरटी से पढ़ा रहे हैं, एक फ्लो में नहीं है, दैट्स वाई ऐसा हो सकता है। स्टॉप कर दो अब, थोड़ा सा पढ़ लो, थोड़ा सा फिर अपन बंद करेंगे। Sir is not for ketone, हाँ जी। बेंजीन का एग्जांपल लो, बेंजीन का आपके सामने रिंग और एल्डिहाइड, बताओ जल्दी बताओ, फिर अपन आगे बढ़े। आंसर दो, कौन सा कौन सा देगा कौन सा नहीं देगा, या दोनों देंगे? कितना बचा है अभी ये, थोड़ा सा रह गया, देख लेते हैं इसको।
ओके, एरोमेटिक नहीं देगा फेलिंग के साथ, ऐसा आप कह रहे हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ये आपका टॉलेंस तो देगा, फेलिंग्स नहीं देगा, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था, एक बार फिर से मैं यहाँ पर हाईलाइट करके लिखा देता हूँ, एरोमेटिक एल्डिहाइड, ये एरोमेटिक एल्डिहाइड है ना, aromatic aldehyde do not give Fehling's test. कभी पूछ लिया जाए तो आप बता पाओ इसको, ठीक है। तो यहाँ पर टॉलेंस ऑफ फेलिंग्स आपका खत्म हुआ। ओके, नेक्स्ट आपका ऑक्सीडेशन ऑफ मिथाइल कीटोन, ठीक है। तो जो आपका मिथाइल कीटोन है, तो बेसिकली हम यहाँ पर जो आप रिएक्शन पढ़ रहे हैं हेलोफॉर्म पढ़ने वाले, तो बेसिकली सबसे ज्यादा इसमें हम देखते हैं आयोडोफॉर्म। क्या देखते हैं, आयोडोफॉर्म। तो कभी आपको अलग से यदि मिले, देखो हम पढ़ क्या रहे हैं, टॉपिक क्या आपका हेलोफॉर्म, क्या है हेलोफॉर्म, ठीक है। तो हेलो में ऑफकोर्स हेलोजन्स यूज कर रहे होंगे, तो यदि आपका आयोडीन आ रहा है तो आयोडोफॉर्म, ब्रोमीन आ रहा है तो ब्रोमोफॉर्म, क्लोरीन आ रहा है तो क्लोरोफॉर्म, इस तरीके से हो रहा होगा। और चूँकि क्लोरोफॉर्म आपको पता है C H C L three, C H C L three क्या होता है क्लोरोफॉर्म, तो कहीं ना कहीं प्रोडक्ट में क्या आ रहा होगा C H C L three यानी कि सी एच एक्स थ्री, तो सी एच सी एल थ्री उससे रिलेट कर सकते हो क्लोरोफॉर्म। चलो तो अब हमको बड़ा सिंपल सब कुछ समझ में आ गया क्या करना है। जैसे ये आपका मिथाइल कीटोन है, ठीक है, तो सी एच थ्री हटाओ, ठीक है, मैं इसके लिए एजेंट आपको बता दूँगा अभी। सी एच थ्री हटाओ, क्या लगाओ, ओ माइनस लगाओ, तो ये ओ माइनस है, एन उससे बैलेंस कर रहा है, ओ माइनस लगाओ, तो आपका एक ये मेन प्रोडक्ट हो गया। दूसरा जैसे आपने यदि क्लोरीन लिया है तो ये क्लोरोफॉर्म बन जाएगा C H C L three, समझ रहे हो। जैसे ये है तो यहाँ पर ये मिथाइल है, है ना, तो आपको क्या करना, C S three C double bond के जस्ट बगल वाले सी एच थ्री को हटाना है, सी एच थ्री हटाओ, क्या लगाओ बताओ, ओ माइनस लगाओ, तो जैसे ओ माइनस लगा दो, और यहाँ पर क्या जाएगा आपका C S C L three. चूँकि यहाँ पर एन ए ओ सी एल है, ऑलरेडी दिया हुआ सी एल है, तो इसको ये जो प्रोडक्ट बना है इसको अपन क्या बोल देंगे, क्लोरोफॉर्म। क्या बोल देंगे, क्लोरोफॉर्म। समझ आ रहा है क्लोरोफॉर्म, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे N A O C L है, ठीक है, यहां से क्लोरोफॉर्म मिलेगा, इसको कभी कभी ऐसे भी लिखा हुआ होता है एन ओ एच और ये एक्स टू, ये भी क्या है आपका हेलोफॉर्म का टेस्ट है, ठीक है। सिंपल है, नोट कर लो इसको फटाफट, इंपॉर्टेंट है। सी एच थ्री हटाओ, क्या करो, ओ माइनस लगाओ, लिख सकते हो सी एच थ्री हटाओ, बगल वाली, जस्ट बगल वाली ओ माइनस लगाओ। क्लियर है, करो नोट।
सर हेलो, इरीन क्या है? ये इरीन क्या है? ये इरीन क्या है भैया? ये तो हमने पढ़ाया ही नहीं है आपको। इरीन नाम भी सही से नहीं लिख रहे हो, हेलो अरीन कर रहे हो। शर्मा कह रहे सर आप इलेवंथ की केमिस्ट्री नहीं पढ़ाते हो। यार मैं इन क्वेश्चन के आंसर कैसे दूं आपको? जब मैं इलेवंथ पढ़ाता हूँ तो ट्वेल्थ के लिए चिल्लाते हो, ट्वेल्थ पढ़ाता हूँ तो इलेवंथ के लिए चिल्लाते हो। इलेवंथ पढ़ाया था, इससे पहले वाला चैप्टर कौन सा लिया था हमने? केमिकल बॉन्डिंग लिया था। तो इलेवंथ के बाद वीडियो सर्च कर लिया करो, मिल जाएगा करेंगे। Playlist डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, डिस्क्रिप्शन खोलोगे तो वहाँ पर Playlist की लिंक दे रखी है, तो सब चीज़ें आपको मिल रही होंगी। ठीक है, अब यहाँ पर है reaction due to alpha hydrogen, fourth alpha hydrogen की वजह से इसकी कौन सी रिएक्शन है, ठीक है, तो उसको अपन क्या कहते हैं, कैनिजारो, सॉरी aldol condensation है, वो हमें नेक्स्ट टॉपिक है आपका। फिर एल्डोल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो पूछ रहा था ना अभी। फिर उसके बाद क्रॉस और क्रॉस एल्डोल है, और then इसके बाद आपका कैनिजारो, कैनिजारो रिएक्शन। तो मैं सोच रहा हूं कि आज के लिए इतना ही बहुत है, फिर आपका कार्बोक्सिलिक एसिड शुरू होगा। तो क्या करें, इसको कल से कंटिन्यू करेंगे फिर, है ना। ठीक है, तो आपके एल्डिहाइड और कीटोन में चूंकि इंपॉर्टेंट है, अभी बहुत सारे स्टूडेंट नींद में होंगे, क्या क्या इंपॉर्टेंट है बोलो। कैनिजारो रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, और aldol condensation भी बहुत इंपॉर्टेंट है, that's why. ये क्या कहना सर जी, एसिटिक एसिड देगा? नहीं, एसिटिक एसिड नहीं देता है हेलोफॉर्म। ठीक है सर, और एग्जाम्पल लो, बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, आप ले सकते हो। तो बाकी तो वो JEE एडवांस मेंस पे चला जाता है ना, कई कई सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। C S three C O H, ऐसा भी यदि कोई केस आपको मिल रहा है तो ये भी आपका क्या करता है, हाइड्रोफॉर्म देता है, समझ रहे? जैसे C S three C double bond O, और यहाँ पर आपने लिया C S two C S three, यदि आप इसकी रिएक्शन कराते हो किसके साथ, N A O H I two के साथ, तो ये क्या हो गया, आयोडीन है तो आयोडोफॉर्म हो गया। तो सी एस थ्री हटाओ, ओ माइनस लगाओ, यहाँ पर आपको ओ माइनस लगा देना है, इधर C double bond O C H two C H three आ जाएगा, क्या समझो। और फिर ये जो है आपका क्या जाएगा उसकी जगह सी एच आई थ्री, इसको अपन क्या बोलेंगे, आयोडोफॉर्म, आयोडोफॉर्म, दैट्स इट। तो आप देख लेना, प्रैक्टिस कर लेना उसका, क्लियर है। चलो फिर समाप्त करते हैं इसको, ओके। अच्छा, अ, इसकी जो ये जो पीडीएफ है वो आपको कहाँ मिल रही होगी, telegram channel Singh Sahab chemistry, हाँ या ना। दूसरा Singh Sahab के हम इंस्टा पे आप फॉलो कर सकते हैं मुझे। चलो फिर समाप्त करते हैं इसको, बाय बाय। सर मैं अभी आया हूँ, प्लीज़ वापस बता दो, क्लास खत्म हो गई, अब तुमको क्या बताएंगे वापस शुरू से, रिकॉर्डेड देख लेना, ठीक है। चलो बाय सभी को, गुड नाइट।